सभी लोगों को बहुत बहुत नमस्कार, क्या हालचाल, होप सो सब बढ़िया ही होंगे, ठीक है। तो बेसिकली आज क्या करने वाले हैं हम, ओलंपियाड बेस कैंप का function है ना, बेसिकली function चैप्टर का बेसिक आज हम पढ़ेंगे। जनरली क्या होता है, ioqm में तो नहीं बट RMO में है ना, एक क्वेश्चन ज़रूर फंक्शनल इक्वेशन का देखने को मिलता है, है ना। IMO में भी एक क्वेश्चन फंक्शनल इक्वेशन का देखने को मिलता है, है ना। और आगे जाके फंक्शनल इक्वेशन जो है वो अपना एक विकराल रूप धारण कर लेता है, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है, फंक्शनल इक्वेशन समझने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि function क्या होता है। एंड आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं, हम बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे कि function क्या होता है, function से पहले की क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए function पढ़ने से पहले। उसके अलावा हम ये भी पढ़ेंगे कि फंक्शनल इक्वेशन का जो स्टार्टिंग का पोर्शन है, यानी बेसिक फंक्शनल इक्वेशन, बहुत छोटी-छोटी फंक्शनल इक्वेशंस को कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। मतलब बहुत सिंपल सिंपल फंक्शनल इक्वेशन के एक दो क्वेश्चन हम करेंगे सॉल्व इसमें, ठीक है। तो ये वीडियो उस बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसने फंक्शनल इक्वेशन में बिल्कुल भी अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, राइट। जिसने अभी तक फंक्शनल इक्वेशन में कुछ भी नहीं पढ़ा है उसके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए तो करते हैं स्टार्ट फंक्शनल इक्वेशन पढ़ना, ठीक है। तो होप्स आप सही, आप तैयारी होंगे, ठीक है। पता नहीं क्यों इसमें पेज आगे बढ़ जा रहे हैं अपने हिसाब से, ठीक है। करते हैं चलो शुरू। तो basically olympiad base camp functional basic आज का काम है पहले पढ़ना कि सेट्स क्या होते हैं, फिर रिलेशन क्या होते हैं, फिर function क्या होते हैं, और उसके बाद में बेसिक फंक्शनल इक्वेशन पे भी बात करेंगे, ठीक है। तो खेला शुरू किया जाए, बिल्कुल किया जाए। तो सबसे पहले, सबसे पहला टॉपिक सेट है ना, और अगर इसका प्लूरल, प्लूरल वर्जन देखें तो वो सेट्स हो जाता है, ठीक है। सेट होता क्या है बेसिकली? सेट बेसिकली होता है a collection of, a collection of well defined objects, collection of well defined, well defined, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट्स, नंबर्स या फिर एलिमेंट्स, ठीक है, जो भी आप बोलना चाहो, ठीक है ना। एक वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स का, एलिमेंट्स का या नंबर्स का कलेक्शन जो होता है basically that is called set, ठीक है। अब ये सेट होता क्या है, बहुत ध्यान से समझिए। सबसे पहली चीज़, जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स है ना, सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स, तो सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स बोलने से मेरा मीनिंग क्या है, ठीक है। सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स बोलने से मेरा मीनिंग क्या है, है ना, उस पर विचार किया जाए, ठीक है। तो सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स मतलब मैं बात कर रहा हूँ सारे नेचुरल नंबर्स की। कलेक्शन ऑफ नेचुरल नंबर्स मतलब सारे नेचुरल नंबर दुनिया में जितने भी हैं उन सबका कलेक्शन। अगर एक जगह मुझे चाहिए तो वो कलेक्शन कैसा दिखेगा, उस कलेक्शन में क्या-क्या नंबर्स आएंगे, तो सर उस कलेक्शन में सारे नेचुरल नंबर आएंगे, सबसे छोटा नेचुरल नंबर 1, फिर उसके बाद 2, फिर 3, फिर 4 एंड सो ऑन, ठीक है। तो बेसिकली उसको लिखा जाएगा 1 comma 2 comma 3 comma 4 comma so on, ठीक है।
अब ऐसे ही बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेट्स दुनिया में होते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हम हमारी ज़रूरत के हिसाब से मैथमेटिक्स में हमारी ज़रूरत के हिसाब से हम क्या करते हैं ना, हमारे हिसाब से सेट्स को क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, ठीक है, अपने एंड पे जैसे जैसे रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो जैसे अगर मैं आपको बोलूँ इस पर्टिकुलर वर्ड का मीनिंग, ठीक है ना, कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है वेल डिफाइंड वर्ड की, ठीक है, वेल डिफाइंड वर्ड की क्या इंपॉर्टेंस है। तो भाई अगर मान लो किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में मैं बोलूँ कि set of five, set of five best cricketers, है ना, set of the names of five best cricketers in the world, तो यहाँ पे जैसे ही वर्ड बेस्ट लग गया है ना, तो बेस्ट लगते ही वो चीज़ वेल डिफाइंड नहीं हुई। कैसे नहीं हुई? क्योंकि हो सकता है कि वेल डिफाइंड होने के लिए ना ये ज़रूरी है कि वो ओपिनियन सबके लिए सेम हो, उस चीज़ के लिए ओपिनियन सबके लिए क्या हो, सेम हो, है ना। जैसे ही बेस्ट लिखा तो भाई हो सकता है किसी के लिए हार्दिक पांड्या बेस्ट क्रिकेटर है ना, किसी के लिए रोहित शर्मा बेस्ट क्रिकेटर है, किसी के लिए A B de Villiers best cricketer है, ठीक है, किसी के लिए कोई और हो सकता है, किसी के लिए विराट कोहली हो सकता है, किसी के लिए हो सकता है कि सर मैं तो युवराज का फ़ैन हूँ ना। तो सबके लिए ओपिनियन सबकी अलग अलग हो गई है। अगर किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में सबकी ओपिनियन किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को लेकर के अलग अलग है तो उस चीज़ को हम वेल डिफाइंड नहीं बोल सकते। वेल डिफाइंड कब बोलेंगे? जब सबकी ओपिनियन उस चीज़ के लिए सेम रहेगी। जैसे मान लीजिए अगर मैं बोलूँ कि set of natural numbers, natural numbers, ठीक है, लेस देन सेवन, है ना, मैंने बोला कि set of natural numbers less than seven. अब आप किसी से भी पूछ लो कि सात से छोटे नेचुरल नंबर्स का कलेक्शन जो होगा वो कैसा होगा, तो कोई भी दुनिया का कोई भी इंसान जो ये चीज़ जानता है, इसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया है, तो वो बोलेगा कि भैया इसमें one two three four five six है ना, ये छः जने ही आएंगे, है ना, सिर्फ ये छः जने ही इसमें आएंगे। और ये चीज़ इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट के लिए सबकी ओपिनियन सेम है, that's why ये वेल डिफाइंड एक स्टेटमेंट है, ठीक है। अब स्टेटमेंट वेल डिफाइंड होता है, ठीक है ना, तो हम बेसिकली उसमें आने वाले सारे नंबर्स या एलिमेंट्स या ऑब्जेक्ट्स को जो कलेक्शन होता है उसको हम सेट बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? सेट, ठीक है ना। सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए इंग्लिश अल्फ़ाबेट के कैपिटल लेटर्स यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए ये जो सेट लिखा हुआ है इसको अगर मैं बोल दूं कि ये कैपिटल ए है, इसको बोल दूं मैं ये कैपिटल बी है, है ना, तो बेसिकली सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए कैपिटल लेटर्स यूज़ किए जाते हैं और सेट के एलिमेंट्स को यूज़ करने के लिए स्मॉल लेटर्स यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए कि ए इक्वल्स टू कोई सेट है, ठीक है ना, तो उसमें कोई एलिमेंट्स हैं ए बी सी डी, ठीक है ना। तो बेसिकली सिंपल सी बात है कि ये जो स्मॉल बेसिकली लेटर्स से मैंने यहाँ पे अंदर जो लिखे हैं एलिमेंट्स, है ना, ये जस्ट टू रिप्रेजेंट एलिमेंट्स, है ना, स्मॉल अल्फ़ाबेट से रिप्रेजेंट करते हैं एलिमेंट्स को, और कैपिटल ये जो वर्ड्स हैं यानी इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स अगर कैपिटल अगर यूज़ करोगे आप, है ना, तो वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, सेट को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि एलिमेंट्स की अंदर भी है ना बड़े वाले लेटर्स ही आ जाते हैं, तो उससे कोई खास फर्क वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा, बट अभी जैसे अगर सेट ए इक्वल्स टू ये हमें गिवन है ना, तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि जो स्मॉल ए है ये बिलोंग करता है किसमें से, सेट ए में से ना। दिस मैथमेटिकल साइन है ना, ये जो ग्रीक लेटर है ना, इसका मीनिंग मैथमेटिक्स में क्या होता है, बिलोंग्स टू। क्या क्या मीनिंग होता है, बिलोंग्स टू, ठीक है, ठीक है सर। और अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि यहाँ पर जो ई एलिमेंट है ना वो बिलोंग नहीं करता है साहब किससे, सेट ए से है ना, तो ये जो सिंबल है ये सिंबल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, डज नॉट बिलोंग्स टू ना, डज नॉट बिलोंग्स टू, ठीक है साहब। क्या ये बात क्लियर है, है ना, बिलोंग्स टू और डज नॉट बिलोंग्स टू, है ना, ये चीज़, ठीक है, ओके। तो बेसिकली आपको ये समझ में आया कि सेट होता क्या है, well defined collection of objects, है ना। और बेसिकली यहाँ पर हम जब सेट के अंदर एलिमेंट्स लिख रहे होते हैं तो सारे एलिमेंट्स डिफरेंट डिफरेंट होने चाहिए ना, है ना, सारे एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट होने चाहिए। Well defined collection of well defined different objects, है ना। यहाँ पे मैं एक वर्ड और ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, ये मैं मन से ऐड कर रहा हूँ, ठीक है ना, ठीक है, डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, है ना। डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स क्यों सर? अगर हमें कोई पूछेगा कि इस सेट में कितने एलिमेंट्स आ रहे हैं, है ना, अगर हम डिफरेंट एलिमेंट्स का ध्यान नहीं रखेंगे, है ना, या मान लो यहाँ पे एक क्वेश्चन था या यहाँ पे एक सेट लिखा हुआ है कि set of natural numbers less than seven, तो इसमें कितने एलिमेंट्स आएंगे, तो एलिमेंट्स तो भैया इसमें छः आए, ठीक है। अब अगर मान लो कोई बालक ऐसा है जो पाँच को ही चार बार लिख दे रहा है, फिर वो बोलेगा कि सर इसमें तो नौ एलिमेंट हो गए, है ना, क्योंकि मैंने पाँच को तीन बार एक्स्ट्रा भी तो लिख दिया, तो सर इसमें नौ एलिमेंट हो गए, तो नौ ऐसे काउंट नहीं होगा। जब भी सेट के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स काउंट करेंगे तो हमें ये ध्यान रखना है कि सेट के अंदर आने वाले हर एक एलिमेंट, सारे एलिमेंट डिफरेंट डिफरेंट होने चाहिए, ठीक है। अगर कोई एक से ज़्यादा बार आ रहा है तो उसको वो मीनिंगलेस है ना, एक से ज़्यादा बार किसी एलिमेंट को लिखना इज मीनिंगलेस, राइट। अच्छा, तो अगर एक सेट बोलूँ मैं यहाँ पे, है ना, set of letters of the word, ठीक है, letters of the word small, ठीक है, ठीक है। तो भैया इसको कैसे लिखेंगे, तो भाई इस सेट में ना बेसिकली, इस सेट में बेसिकली हम लिखेंगे एस एम ए और एल, ठीक है। एक बच्चा बोलेगा सर अभी तो आपने बोला था कि इस सेट में जो एलिमेंट्स हैं वो बेसिकली इंग्लिश बेसिकली अल्फ़ाबेट्स के छोटे लेटर्स हम यूज़ करते हैं, है ना, तो भाई वो हम रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ करते हैं, है ना। उनकी जगह पे अगर बड़े लेटर्स भी आते हैं तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे एल दो बार आ रहा था इस वर्ड में, ठीक है, स्मॉल वर्ड में एल दो बार आ रहा था, तो मैंने यहाँ पे उसको एक ही बार लिखा है, क्योंकि दो बार किसी एलिमेंट को लिखना इज मीनिंगलेस। दैट्स वाई अगर कोई पूछेगा कि सर इस सेट में कितने एलिमेंट है, तो चार ही एलिमेंट बोला जाएगा। होप सो ये बात समझ में आई होगी बहुत अच्छे से, ठीक है। ये हो गया सेट का कहानी, ठीक है। अभी सेट की कहानी पढ़ने के बाद में इसमें आता है टाइप्स ऑफ सेट्स, है ना, टाइप्स ऑफ सेट्स, है ना। तो सेट्स के बारे में मैंने पहले भी ioqm 2023 वाला जो बैच था, जो यूट्यूब पे पूरी सीरीज पढ़ी है, उसमें भी पढ़ाया हुआ है सेट्स के बारे में थोड़ा, ठीक है। तो वहाँ से भी आप सेट्स को पढ़ सकते हैं, ठीक है। अभी हम इसमें दो या तीन इंपॉर्टेंट बातें ही करेंगे, है ना, दो या तीन इंपॉर्टेंट बातें ही करेंगे। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेट आपको पता ही होंगे, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। जैसे कैपिटल एन जो है वो रिप्रेजेंट करता है set of natural numbers, set of natural numbers को, ठीक है, ठीक है ना साहब। और बेसिकली इसमें कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे, वन टू थ्री फोर से लेकर के कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, है ना, चलते जा रहा है ना। अच्छा जी, अगर मैं W से रिप्रेजेंट करूं, है ना, तो ये सेट ऑफ होल नंबर्स को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। इसमें चीज़ें कहाँ से शुरू होंगी, जीरो से, जीरो वन टू थ्री से लेकर के कहाँ तक, जहाँ तक आप सोच सकते हो वहाँ तक। Z से या I से हम रिप्रेजेंट करते हैं किसको, सेट ऑफ इंटीजर्स को, है ना। और इंटीजर्स में क्या होती है कहानी, माइनस इन्फिनिटी से चलती हुई आ रही होती है, है ना, फिर minus three, minus two, minus one, फिर जीरो, फिर one two three and so on, ठीक है। तो ऐसा सेट ऑफ इंटीजर्स हो जाता है एंड सो ऑन, है ना। हम रिप्रेजेंट करते हैं नंबर्स के सेट्स को, ठीक है। अभी एक बच्चा बोलेगा सर कि सेट को रिप्रेजेंट करने के कितने तरीके होते हैं ना, रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट क्या होता है, representation of sets. Sir sets को मैं कैसे रिप्रेजेंट कर सकता हूं, तो भाई पहली चीज सुन, पहली होती है रोस्टर फॉर्म, ठीक है ना, रोस्टर फॉर्म, रोस्टर फॉर्म देख रहे हो यूट्यूब का, है ना, जलवा, है ना। रोस्टर फॉर्म लिख रहा था और रोस्टर फॉर्म में मैंने जब रोस्ट लिखा तो रोस्ट लिखने के लिए रोस्ट आ गया ना, R O A S T आ गया, रोस्ट करने वाला, ठीक है। हाँ, तो रोस्टर फॉर्म पे बात करते हैं। बेसिकली रोस्टर फॉर्म क्या होती है, इसमें जनरली सेट को लिखने का तरीका ये रहता है कि जैसे मान लो एक सेट है, set A that is equal to, set A that is equal to, एक सेट है लिखा हुआ कि set of, set of prime numbers less than ten, prime numbers less than ten, ठीक है ना, ठीक है ना साहब। तो उसको कैसे लिखा जाएगा, उसको करली ब्रैकेट में ना, रोस्टर फॉर्म में हम बेसिकली सेट के एलिमेंट्स को कॉमा लगा करके करली ब्रैकेट्स के बीच में रख देते हैं, तो ऐसा रिप्रेजेंटेशन जो होता है उसको रोस्टर फॉर्म बोलते हैं। जैसे बेसिकली, अ, दस से छोटे प्राइम नंबर दो, तीन, पाँच और सात, ये चार ही प्राइम नंबर है दस से छोटे ना, है ना, दस से छोटे जो प्राइम नंबर्स हैं वो दो, तीन, पाँच और सात, चार ही प्राइम नंबर है दस से छोटे। तो बेसिकली इन चारों एलिमेंट्स को कॉमा लगा के अगर करली ब्रैकेट में लिख दिया तो ये रोस्टर फॉर्म हो गई सेट को रिप्रेजेंट करने की। अब अगर मैं बात करूँ अगली कि सेकेंड फॉर्म कौन सी होती है, सेकेंड फॉर्म होती है सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है, सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है। सर सेट बिल्डर फॉर्म क्या होती है बेटा, सेट बिल्डर फॉर्म में क्या होता है ना, हम सेट को लिखते तो हैं लेकिन उसमें डायरेक्टली एलिमेंट्स को नहीं लिखते ना, सारे एलिमेंट्स को डायरेक्टली नहीं लिखते, हम किसी एक लॉजिक के, है ना, लॉजिक का यूज करके, है ना, जो लॉजिक डायरेक्टली यही इंप्लाई कर रहा हो, इन्हीं एलिमेंट्स को इंप्लाई कर रहा हो, उस लॉजिक का यूज करके डायरेक्टली सेट को रिप्रेजेंट कर देते हैं। कैसे, हम लिखेंगे कि सेट ए जो है उसमें जो एलिमेंट्स हैं वो है एक्स, एलिमेंट कौन है, एक्स है, such that x belongs to natural numbers, x is less than ten and, and x has, x has exactly, exactly two divisors, ठीक है। अब आप बोलोगे कि ऐसा नंबर जिसके एग्जैक्टली दो डिवाइजर हो वो तो प्राइम नंबर ही होता है, है ना। तो बेसिकली सर आप इनडायरेक्टली यही बोल रहे हो कि दस से छोटा हो, नेचुरल नंबर हो और प्राइम हो, तो सिंपल सी बात यही हो गई ना सर कि आप तीन, दो, तीन, पाँच, सात, इन चार नंबर्स की ही बात कर रहे हो। तो बेसिकली सेट को लिखने के ये दो तरीके, रोस्टर फॉर्म और सेट बिल्डर फॉर्म होते हैं। अब अगर मैं बात करूं टाइप्स ऑफ सेट की, ठीक है, तो टाइप्स ऑफ सेट में सबसे पहले क्या आ जाएगा, बहुत सारे सेट आ जाएंगे। जैसे सबसे पहले आएगा नल सेट, है ना। नल सेट क्या होता है, नल सेट क्या होता है, एक ऐसा सेट जिसमें, है ना, कोई भी एलिमेंट ना हो, है ना, है ना, set with zero element, with no element, है ना, है ना, या एम्प्टी सेट भी बोलते हैं इसको, इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होता। जैसे एक सेट लिख रहा हूँ, set A that is equal to A, A such that A belongs to natural numbers, A is lesser than three but A is greater than five, है ना। अब आप बताओ, ये एक ऐसा सेट है जिसमें ए जो है ना वो नेचुरल नंबर्स में से बिलोंग कर रहा है, ए तीन से छोटा होना चाहिए लेकिन ए पाँच से बड़ा होना चाहिए, तीन से छोटा हो और पाँच से बड़ा हो, दोनों चीज़ें एक साथ साइमल्टेनियसली कैसे फुलफिल हो सकती है, नहीं हो सकती। तो ये एक ऐसा सेट है जिसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है, उसको नल सेट बोलेंगे, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे टाइप है ना, बहुत सारे टाइप है सेट के, है ना। हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, हमारी प्रायोरिटीज़ क्या है, हमें फंक्शनल इक्वेशन पढ़ना है, तो हम सेट उतना ही पढ़ेंगे जितना हमें रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो अगर मैं बताऊं तो मैं इसी प्रक्रिया में आगे चल के मैं सीखूंगा कि सबसेट क्या होता है, सबसेट क्या होता है ना, सबसेट क्या होता है। तो भाई सबसेट क्या होता है, बहुत ध्यान से समझिए। अगर कोई एक सेट गिवन है आपको ए, ठीक है ना, उसके अंदर एलिमेंट है वन टू थ्री फोर, है ना, और एक दूसरा एलिमेंट है बी, उसमें एलिमेंट है वन और टू, बस, ठीक है। तो अगर किसी सिचुएशन में किसी सेट में आने वाले एलिमेंट्स, किसी सेट में आने वाले एलिमेंट्स अगर किसी दूसरे सेट में आने वाले और जो एलिमेंट्स हैं उनके साथ सेम है, है ना, मतलब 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 अगर सेट बी में जो एलिमेंट आ रहे हैं वन और टू, वो सेट ए में ऑलरेडी क्या है, अवेलेबल है, तो उस सिचुएशन में हम ये बोलेंगे कि B is subset of A, ठीक है। बी क्या है, सेट ए का सबसेट है, ठीक है। अच्छा, क्या ये बात क्लियर है, क्या ये बात क्लियर है? बहुत ध्यान से समझिए। अगर किसी एक सेट में आने वाले एलिमेंट्स किसी दूसरे सेट में ऑलरेडी अवेलेबल हैं, ठीक है, यानी एक सेट के एलिमेंट्स अगर दूसरे सेट में ऑलरेडी अवेलेबल हैं तो वो जो पहला सेट है वो दूसरे सेट का क्या हो जाएगा, सबसेट हो जाएगा, सबसेट हो जाएगा, या फिर उसी का ही एक छोटा, है ना, समझ रहे हो, सबसेट मतलब, है ना, जैसे टॉपिक के आगे सब टॉपिक आता है, है ना, कि पढ़ रहे हैं टॉपिक क्या, फंक्शनल इक्वेशन, सब टॉपिक क्या है, सेट, है ना, कि फंक्शनल इक्वेशन पढ़ना है अगर तो उसके कुछ कुछ कोई उसका एक डायरेक्शन है, कोई एक पाथ है, है ना, जिसके ऊपर चल करके हम फंक्शनल इक्वेशन तक पहुंचेंगे, ठीक है। तो बेसिकली टॉपिक है फंक्शनल इक्वेशन, उसका सब टॉपिक पहला क्या है, सेट पढ़ना पड़ेगा। तो वैसे ही सेट का अगर ये एक सेट है तो ये उसका बी क्या हो जाएगा, सबसेट हो जाएगा। यहाँ पे बी को बोला जाएगा सबसेट, ठीक है, और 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 ए को क्या बोला जाएगा, ए को बोला जाएगा सुपर सेट, ठीक है, हाँ, बट उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप ये सिर्फ ये ध्यान रखिए ये सबसेट होगा, ठीक है। अच्छा जी, बेसिकली किसी एक सेट में से कुछ एलिमेंट उठाओ, किसी एक सेट में से कुछ एलिमेंट उठाओ, कुछ या सारे ही उठा लो, आपकी जो मर्जी है ना, कुछ एलिमेंट्स उठाए और उनको, है ना, किसी दूसरे सेट में रख दिया, तो बेसिकली जो नया सेट बना है वो पुराने वाले का क्या होगा, सबसेट होगा, है ना। जैसे अगर देखा जाए तो एक सेट है मान लीजिए P, है ना, उसके अंदर एलिमेंट्स आ रहे हैं A B C D E F, है ना, ठीक है ना साहब। और मैंने एक सेट बनाया Q, है ना, उसमें एलिमेंट आ रहे हैं A B और D, है ना। एक सेट R बनाया, उसमें एलिमेंट आ रहे हैं E F और G, ठीक है। तो Q जो है ना साहब वो सबसेट है किसका, P का, लेकिन R जो है ना वो सबसेट नहीं है किसका, P का। क्यों नहीं है भाई, क्यों नहीं है बताओ, क्यों नहीं है, जरा सोचो क्यों नहीं है सबसेट। सबसेट इसलिए नहीं है ना साहब क्योंकि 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 रीज़न क्या है साहब इसके पीछे, रीज़न ये है, देखो Q के सारे एलिमेंट्स किस में अवेलेबल हैं, P में अवेलेबल हैं, लेकिन R के सारे एलिमेंट्स P में अवेलेबल नहीं है, F वाला एलिमेंट जो इसमें G वाला एलिमेंट है वो वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो R जो है वो P का एक सबसेट नहीं है। क्या ये बात बहुत अच्छे से क्लियर है, बहुत क्रिस्टल क्लियर? अगर है तो फिर बढ़ते हैं आगे, ठीक है। अगर ये बात क्लियर है तो आप ये समझिए कि अब अगले टॉपिक पे बात करेंगे। अगला टॉपिक है इंटरवल्स, ठीक है। इंटरवल्स क्या होते हैं बेसिकली, बहुत ध्यान से समझिए कि अगर मान लीजिए किसी सिचुएशन में real numbers, real number line समझ आपको पता ही होगा रियल नंबर लाइन क्या होती है। बेसिकली रियल नंबर्स क्या होते हैं, ऐसे नंबर्स जिनका स्क्वायर क्या हो, नॉन नेगेटिव हो। ऐसे नंबर्स जिनका स्क्वायर क्या हो, नॉन नेगेटिव हो, है ना। किसी भी क्वांटिटी का आप स्क्वायर करो, अगर वो रिजल्ट नॉन नेगेटिव दे रही है तो वो क्वांटिटी रियल नंबर है ओरिजिनली, ठीक है। और बेसिकली रियल नंबर जितने भी होते हैं, मान लो ये रियल नंबर लाइन है, ठीक है। रियल नंबर लाइन में सबसे लेफ्ट में क्या होगा, माइनस इन्फिनिटी, सबसे राइट में क्या होगा, प्लस इन्फिनिटी। इसके बीच में सारी दुनिया आ गई, सारे नंबर आ गए, जो आप सोच सकते हो वो सब आ गया। बीचों बीच क्या होगा, ज़ीरो होगा, है। अगर मान लो इसी के मैं छोटे छोटे पार्ट्स कर दूँ, है ना, छोटे छोटे क्या कर दूँ, पार्ट्स कर दूँ, तो वो छोटे छोटे पार्ट्स जो होंगे उनको बोलेंगे इंटरवल्स। क्या बोलेंगे, इंटरवल्स बोला जाएगा, है ना। अभी इंटरवल्स कितने टाइप के होते हैं, कुछ टाइप के होते हैं। सबसे पहला इंटरवल कौन सा है, बहुत ध्यान से समझिए। जैसे मान लीजिए दो नंबर्स है मेरे पास में, ए और बी, ए छोटा है बी बड़ा है, और मैंने बोला ए यहाँ पे है बी यहाँ पे है, है ना। और किसी एक सिचुएशन में हमारे पास कोई एक एक्स है, वो इस हिसाब से है कि वो ए से ग्रेटर इक्वल है और बी से लेसर इक्वल है ना, ए से ग्रेटर इक्वल है और बी से लेसर इक्वल है, तो x कहाँ से कहाँ तक हो सकता है? तो एक बालक बोलेगा सर x का वैल्यू a भी हो सकता है, x का वैल्यू b भी हो सकता है, और x का वैल्यू a और b के दोनों के बीच में भी कुछ हो सकता है। तो मैं बोलूँगा कि अगर ऐसा है तो हम उसे शॉर्ट फॉर्म में, है ना, इतनी पंचायत किए बिना शॉर्ट फॉर्म में अगर लिखना चाहें तो हम लिखेंगे कि x belongs to, क्या लिखेंगे, x belongs to, क्या लिखेंगे, बड़ा ब्रैकेट a से बड़ा ब्रैकेट b तक। अब ये बड़ा ब्रैकेट जो है ना वो रिप्रेजेंट करता है क्लोज्ड इंटरवल को। किसको, क्लोज्ड इंटरवल को। क्लोज्ड इंटरवल की क्या खास बात होती है कि इसमें जो ये बाहर वाली एक्सट्रीम वैल्यूज लिखी होती है ना, लेफ्ट में जो वैल्यू लिखी हुई है a is left extreme value और राइट में जो वैल्यू बी लिखा हुआ है वो राइट एक्सट्रीम वैल्यू है ना। तो लेफ्ट एक्सट्रीम वैल्यू और राइट एक्सट्रीम वैल्यू दोनों को इंक्लूड जब हम करते हैं सोल्यूशन में, तब हम बोलते हैं कि ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, close interval A to B को रिप्रेजेंट कर रहा है। क्लोज इंटरवल का मतलब ये है, बड़े ब्रैकेट का मतलब ये है कि हम ये कह सकते हैं कि x can take value as x equal to a और x equal to b, दोनों ले सकता है x का वैल्यू, है ना, और a और b के बीच में भी x का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, तो उस सिचुएशन में क्लोज्ड इंटरवल लगता है। पहली बात ये हुई। दूसरी बात, अगर मान लो ये नंबर लाइन है अपना, ठीक है ना, इसमें बेसिकली अगर मैं बोलता हूँ कि यहाँ पे a है, यहाँ पे b है, अगर मैं बोलूँ कि x can not take a, x can not take b, but x can take any value in between a and b, हाँ, मतलब x जो है वो a से बड़ा है और b से छोटा है ना, यानी एक्स ए के बराबर भी नहीं है, एक्स बी के बराबर भी नहीं है, बस एक्स ए और बी दोनों के बीच में कुछ भी हो सकता है। तो उस सिचुएशन में इसे लिखा जा सकता है कि x belongs to open bracket A to B, ठीक है ना। यही चीज़ सामने यहाँ पे बहुत साफ भाषा में लिखी हुई है। जब भी ऐसा होगा तो हम उसे बोलेंगे ओपन इंटरवल, है ना, ठीक है ना। ओपन इंटरवल आपको पता है ना, अगर ओ लिखा हुआ है ना, तो ओ में से अगर मान लो मैं ऊपर से भी कुछ मिटा दूं, नीचे से भी कुछ मिटा दूं, तो ये जो ब्रैकेट बना है, है ना, ये जो ब्रैकेट बना है छोटा वाला ब्रैकेट, ये छोटे वाले ब्रैकेट को जब भी यूज़ किया जाएगा तो बोलेंगे ये ओपन इंटरवल को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसमें जो एक्सट्रीम वैल्यूज़ हैं उनको इंक्लूड नहीं किया जाता, उनको एक्सक्लूड किया जाता है। उनको एक्सक्लूड करके दोनों एक्सट्रीम वैल्यूज़ के बीच वाला कोई भी वैल्यू एक्स का वैल्यू हो सकता है, but extreme values x can not take, है ना, ठीक है। थर्ड आएगा सेमी ओपन सेमी क्लोज, है ना। सेमी ओपन में ऐसा होगा कि एक्स जो है वो ए से बड़ा है लेकिन बी से छोटा और बराबर है, तो जिस तरफ बराबर होगा उस तरफ बड़ा ब्रैकेट आ जाएगा, जिस तरफ बराबर नहीं होगा सिर्फ ग्रेटर होगा वहाँ पे छोटा ब्रैकेट आ जाएगा। अभी ये देखिए सेमी क्लोज्ड, इसमें x is greater than equal to A but lesser than B, है ना। तो ए से ग्रेटर इक्वल है तो ए की तरफ बड़ा ब्रैकेट और बी की तरफ ओपन, है ना, छोटा ब्रैकेट। क्लियर? तो आपको बड़ा ब्रैकेट और छोटा ब्रैकेट का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा, है ना। जिस तरफ बड़ा ब्रैकेट आएगा वो वैल्यू एक्स ले सकता है, जिस तरफ छोटा ब्रैकेट आएगा वो वैल्यू एक्स नहीं ले सकता, ठीक है। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। दिस इज ऑर्डर्ड पेयर, है ना। ये बहुत खास चीज़ है ना। ऑर्डर्ड पेयर क्या होता है, है ना। पेयर का मतलब तो आपको समझ में आता है, पेयर मतलब तो सब हमें पता है दो, है ना। जब भी दो जने बैठे होंगे तो उसको पेयर बोला जाएगा, ठीक है। हम्म। तो ऑर्डर्ड पेयर क्या होगा, if two numbers are written in some order, है ना, two numbers are written in some order then that pair is known as ordered pair, है ना। ऑर्डर्ड मतलब कि उनका ऑर्डर फिक्स है, जो आगे है वो आगे है, जो पीछे है वो पीछे है। तो अगर दो नंबर्स ए और बी को हम इस टाइप से लिखते हैं तो ये एक ऑर्डर्ड पेयर कहलाता है, ठीक है। अच्छा, इसकी क्या खास बात है, इसकी क्या खास बात है, है ना। तो ये बेसिकली किसी एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन को शेयर कर रहे होते हैं। जैसे कार्टेशियन प्लेन में अगर मैं बोलूँ कि थ्री कॉमा फोर कोई पॉइंट है, तो यहाँ पे थ्री जो है ना वो किसी पॉइंट की वाई एक्सिस से डिस्टेंस बता रहा होता है, और फोर जो है ना वो उस पॉइंट की एक्स एक्सिस से डिस्टेंस बता रहा होता है ना। हाँ, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, है ना। हाँ, जो कि जो यहाँ पे थ्री है वाई एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो बता रहा था, है ना, वो थ्री जो है ना आगे चल के एक्स एक्सिस पे आ जाएगा, यहाँ पे थ्री होगा, है ना। और ये जो फोर यहाँ पे डिस्टेंस बता रहा था एक्स एक्सिस से, वो आगे चल के वाई पे कहीं देखने को मिलेगा यहाँ पे। क्लियर? होप सो ये बात आपको समझ में आई होगी, है ना। थ्री कॉमा फोर, बेसिकली थ्री अपनी जगह अपनी वैल्यू बता रहा है, फोर अपनी जगह अपनी वैल्यू बता रहा है। इनके दोनों के जो प्लेसेस हैं वो इंटरचेंज अगर आप करोगे तो बेसिकली जो मीनिंग है वो मीनिंग बदल जाएगा ना। थ्री कॉमा फोर पॉइंट जो होगा वो अलग होगा, और फोर कॉमा थ्री पॉइंट कहीं अलग होगा, राइट। तो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। तो ऑर्डर्ड पेयर का मतलब आपको समझ में आया होगा कि numbers if written in some order then that particular order is known as ordered pair, right. अच्छा, तो अगर किसी सिचुएशन में ए कॉमा बी ऐसे ब्रैकेट लगा हुआ है और बराबर में थ्री कॉमा फोर लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है कि ए का वैल्यू थ्री है और बी का वैल्यू फोर है, है ना, ठीक है ना। ये ऑर्डर्ड पेयर वाली बात है, होप सो आपको समझ में आई होगी, है ना। अब इसका इंपॉर्टेंस क्या है, तो भाई ये इंपॉर्टेंस है कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट्स, ठीक है। कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट्स में इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। क्या रोल है इंपॉर्टेंट सर, कि अगर मान लो दो सेट गिवन है आपको, है ना, एक सेट है ए, उसमें एलिमेंट है वन टू और थ्री, ठीक है, और एक सेट है बी, उसमें एलिमेंट्स हैं फोर और सेवन, ठीक है, ठीक है सर। तो दो सेट्स जब आपको गिवन होते हैं, दोनों का आप कार्टेशियन प्रोडक्ट निकाल सकते हो, है ना। तो उनका जो कार्टेशियन प्रोडक्ट होगा, है ना, कार्टेशियन प्रोडक्ट जो होगा ए और बी का, है ना, उसको रिप्रेजेंट किया जाता है ए क्रॉस बी से, है ना, ए क्रॉस बी से उसको रिप्रेजेंट करते हैं ना, और ए क्रॉस बी से हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे और उसमें आने वाला, है ना, जो भी एलिमेंट होगा वो एक ऑर्डर्ड पेयर होगा ना। उस ऑर्डर्ड पेयर में दो एलिमेंट, आपको पता ही है ऑर्डर्ड पेयर है, पेयर में दो एलिमेंट होंगे A comma B, such that A जो होगा वो बिलोंग करेगा सेट ए से एंड बी जो होगा वो बिलोंग करेगा सेट बी से, है ना। और कहीं पे भी अगर ए बना हुआ मिले वो भी उल्टा, तो उसको पढ़ते हैं फॉर ऑल। क्या पढ़ते हैं? फॉर ऑल, है ना, ठीक है। तो ए बिलोंग करेगा सेट ए से एंड बी बिलोंग करेगा सेट बी से, for all A belongs to A and B belongs to B, ऐसा होगा। तो सिचुएशन में हम बोलेंगे कि ये कार्टेशियन प्रोडक्ट है दो सेट का। कह दो समझ में नहीं आया, मैं कहता हूँ बहुत बढ़िया। ये एक सेट है ए, ये एक सेट है बी, ठीक है ना। ए के अंदर एलिमेंट आ रहे हैं वन टू थ्री, है ना, और बी के अंदर एलिमेंट आ रहे हैं फोर और सेवन। तो अभी अगर मैं बोलूँ कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है, तो बहुत ध्यान से समझना कि अगर मैं बोलूँ कि वन इधर सामने सेट बी के एलिमेंट से कैसे कैसे कनेक्ट हो सकता है, तो आप बोलोगे सर वन फोर के साथ कनेक्ट हो सकता है और वन सेवन के साथ कनेक्ट हो सकता है। मैंने कहा बहुत बढ़िया। एज it is to जो होगा वो फोर के साथ कनेक्ट हो सकता है, टू जो है वो सेवन के साथ कनेक्ट हो सकता है। मैंने कहा बहुत बढ़िया। और थ्री जो है वो फोर के साथ कनेक्ट हो सकता है और थ्री जो है वो सेवन के साथ कनेक्ट हो सकता है। मैंने कहा बहुत बढ़िया। तो उस सिचुएशन में ए क्रॉस बी जो होगा उसमें जो ऑर्डर्ड पेयर आएंगे वो ऑर्डर्ड पेयर कैसे दिखेंगे, तो वो बोलेगा सर वन अगर कनेक्ट हुआ फोर के साथ तो उसको बोलेंगे वन कॉमा फोर, क्योंकि वन जो है उसने अपनी इमेज फोर में देखी, ठीक है। और वन कॉमा सेवन अगला ऑर्डर्ड पेयर ये होगा, two comma four two comma seven ये अगला एलिमेंट होगा, फिर थ्री कॉमा फोर और थ्री कॉमा सेवन, ठीक है ना, ये अगला एलिमेंट होगा। सर बेसिकली ये इसमें क्या आएंगे, छः एलिमेंट्स आएंगे। क्या आएंगे, छः एलिमेंट्स आएंगे। यानी सेट ए में अपने पास में कितने एलिमेंट थे, number of elements in set A कितने थे, तीन। Number of elements in set B कितने थे, दो। तो जब भी हम ए क्रॉस बी निकालेंगे तो उसमें आने वाले एलिमेंट्स का नंबर कितना होगा, तो वो हमेशा number of elements in A into number of elements in B के बराबर होगा। बिल्कुल सही बात है। तो सर यहाँ पे तीन दूनी छः एलिमेंट आएंगे, छः एलिमेंट हमें दिख रहे हैं। तो क्या खास बात है कार्टेशियन प्रोडक्ट की, कार्टेशियन प्रोडक्ट कैसे निकाला जाता है ये आपको समझ में आ गया होगा सिंपल वर्ड्स में कि अगर सेट ए गिवन है, सेट बी गिवन है, तो सेट ए के एलिमेंट्स सेट बी के एलिमेंट्स में अपनी इमेज कितने डिफरेंट डिफरेंट टाइप से देख सकते हैं, वो सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप जब आप नोटिस करोगे तो वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का जब आप सेट बनाओगे तो वो set is called Cartesian product of A cross B, ठीक है। अच्छा जी, ए एंड बी का कार्टेशियन प्रोडक्ट निकल जाएगा। अब अगर ये बात क्लियर है कि कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है, है ना, तो आपको ये भी पता चल गया होगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है, दो सेट जो आपको ए और बी गिवन है उनमें यहाँ का कोई एलिमेंट उधर के किसी एलिमेंट में अपनी इमेज देखता है, ठीक है। और ये इमेज देखने का जो प्रोसीजर है, है ना, उसको आगे चल के लोगों ने क्या बोला कि अगर ये इनपुट है तो ये आउटपुट है ना, कि अगर वन डालोगे तो या तो फोर रिजल्ट मिलेगा या सेवन रिजल्ट मिलेगा, टू डालोगे तो या फोर या सेवन, थ्री डालोगे तो फोर या सेवन। तो ये इनपुट हो गया सर और ये आउटपुट हो गया। ऐसी कुछ बातें लोग करने लग गए। जब कुछ लोग ऐसी बातें करने लग गए, है ना, तो फिर हमने क्या बोला कि चलो आओ अगली बात करते हैं, है ना। जब ऐसी बातें हो रही हैं तो आपको ये भी पता चल गया कि यार सेट अगर ए दे रखा है टू कॉमा थ्री, बी दे रखा है फोर कॉमा फाइव, सी दे रखा है फाइव कॉमा सिक्स, तो अगर ए क्रॉस बी निकालना होगा तो निकाल सकते हैं क्या? बिल्कुल निकाल सकते हैं। ए क्रॉस सी निकालना होगा तो निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो ये होमवर्क में है, है ना, या चलो मैं बता ही देता हूँ। ए क्रॉस बी अगर निकालेंगे ना तो बिना वो डायग्राम बनाए बता रहा हूँ कि टू जो है वो अपनी इमेज फोर में भी देखता है और फाइव में भी देखता है। तो पहला एलिमेंट आएगा टू कॉमा फोर, दूसरा आएगा टू कॉमा फाइव, फिर थ्री का नंबर आएगा three comma four, three comma five, ठीक है ना सर। तो ये क्या हो गया अपना बेसिकली कार्टेशियन प्रोडक्ट हो गया ए क्रॉस बी। अगर ए क्रॉस सी निकालना हो तो क्या करें सर, तो वही जो ए और बी में क्या था वही ए और सी में कर दो, है ना। तो टू एलिमेंट इमेज देखेगा फाइव और सिक्स में, तो यहाँ पे आएंगे एलिमेंट्स टू कॉमा फाइव और टू कॉमा सिक्स, ठीक है सर। और थ्री अगर देखेगा तो थ्री कॉमा फाइव और थ्री कॉमा सिक्स। तो ये तो बात हो गई कार्टेशियन प्रोडक्ट की, है ना, Cartesian product of two sets की ये बात हो गई। ऐसे हम बोल सकते हैं कि एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट में अपनी इमेज देखता है। अब अगली बात करते हैं थोड़ी मुद्दे वाली, है ना, that is relation, है ना। तो रिलेशन क्या कहता है, एवरी नॉन जीरो सबसेट, है ना। नॉन जीरो मतलब नल सबसेट नहीं होना चाहिए, है ना। सेट कोई भी सिचुएशन में आपको पता है ना सेट क्या होता है, एक नल सेट भी बताया मैंने, एम्प्टी सेट, है ना, जिसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होता। जब भी हम किसी एक सेट के सबसेट निकालते हैं तो सबसेट कैसे कैसे निकालेंगे, जैसे मान लो एक सेट है अपने पास में, सेट ए है ना, उसके अंदर एलिमेंट है आपके पास में वहाँ पे वन और सॉरी टू और थ्री, है ना। तो मैं अगर इसके सबसेट बनाऊँ, सबसेट्स ऑफ ए क्या क्या बन सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला सबसेट तो क्या हो जाएगा, नल सेट हो जाएगा, है ना, जिसको अपन रिप्रेजेंट करते हैं फाई से ना। नल सेट को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, नल सेट को किससे रिप्रेजेंट करते हैं साहब, फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो पहला सबसेट तो हो जाएगा फाई। दूसरा सबसेट कि इसमें से कोई भी एलिमेंट उठाओ उस पर करली ब्रैकेट लगा दो, तो ये दूसरा सबसेट हो गया जिसमें एक ही एलिमेंट आ रहा है। ये दूसरा सबसेट हो, तीसरा सबसेट हो गया थ्री, जिसमें एक ही एलिमेंट थ्री आ रहा है। और फिर चौथा सबसेट क्या होगा, जिसमें सारे एलिमेंट दो और तीन दोनों आ जाएंगे। तो बेसिकली हम किसी भी सेट के सबसेट्स तो बनाना जानते ही हैं, है ना, सबसेट्स तो बनाना जानते ही हैं। अगर हमने कहीं पे Cartesian product A cross B निकाला, है ना, और उस ए क्रॉस बी के हमने सबसेट्स बनाए, क्या बनाए, सबसेट्स बनाए, तो जो फाइव वाला सबसेट होता है जिसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होता है, अगर उसको हटा दें तो उसके अलावा जितने भी सबसेट बनेंगे सारे सबसेट जो हैं वो सारे डिफाइंड हैं एक रिलेशन, उनको बोल सकते हैं हम सेट ए से सेट बी में। सेट ए से सेट बी में उनको हम क्या बोल सकते हैं, एक रिलेशन बोल सकते हैं। कैसे बोलेंगे सर, क्या बात कर रहे हो, ध्यान से सुन बेटा। अगर मान ले सेट ए दे रखा है, उसमें एलिमेंट्स हैं ए बी सी डी, ठीक है, और सेट बी दे रखा है, उसमें एलिमेंट्स हैं वन टू, ठीक है। तो अगर ए क्रॉस बी निकालेगा तो क्या बनेगा सर, तो बनेगा A comma one A comma two, B comma one B comma two, ठीक है, C comma one C comma one C comma two, D comma one D comma two, ठीक है। ये तो सर ए क्रॉस बी हो गया। अब इसका कोई भी सबसेट बना, कोई भी सबसेट बनाओ मतलब कोई भी एलिमेंट उठा, कितने भी एलिमेंट उठा, उनके ऊपर कॉमा लगा के करली ब्रैकेट लगा दे, है ना। तो अगर मान लो इसका एक सबसेट बनाया मैंने, मान लीजिए कोई एक सबसेट बनाया, ठीक है, वो सबसेट जो है उस सबसेट को आर बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा, आर बोला जाएगा। और वो बेसिकली एक रिलेशन होगा सेट ए से सेट बी का, है ना। तो वो एक रिलेशन are होगा जो कि डिफाइन होगा सेट ए से सेट बी में, सच that वो कैसे मिलेगा, जैसे मान लो वो ऐसा हो सकता है कि मैंने एक ही एलिमेंट उठा लिया, एक ही एलिमेंट उठा लिया, एक ही एलिमेंट उठा लिया, ठीक है। तो मैंने बोला ए कॉमा टू, ठीक है ना, बी कॉमा टू और सी कॉमा वन। तो मैंने ये बोला कि किसी सिचुएशन में आपके पास में एक ऐसा रिलेशन है जिसमें आपको ये पता चलता है कि उस रिलेशन में अगर आप उस रिलेशन are of x में अगर आप एक्स की जगह पे ए डालोगे तो रिजल्ट मिलेगा टू, अगर एक्स की जगह पे बी डालोगे तो रिजल्ट मिलेगा टू, और एक्स की जगह पे सी डालोगे तो रिजल्ट मिलेगा वन। तो this is a relation, this is a relation which is defined, this is a relation which is defined in between, give me one minute guys. So guys बात कर लेते हैं, ठीक है, बोर्ड ऑफ हो गया था <laughs> ठीक है। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो आर ए से बी में डिफाइन होने वाला क्या हो गया, एक रिलेशन हो गया ना। इस रिलेशन के थ्रू जो एलिमेंट ए है वो रिलेटेड है टू से, बी है जो रिलेटेड है टू से, और सी रिलेटेड है वन से, ठीक है। तो जब दो सेट्स में एक सेट के एलिमेंट दूसरे सेट के एलिमेंट्स के साथ में अगर एक सेट के एलिमेंट दूसरे एलिमेंट की सेट के एलिमेंट के अंदर अगर अपनी इमेज देख रहे हैं तो डेफिनेटली हम बोलेंगे कि ये दोनों के बीच में क्या है, एक रिलेशन है, ठीक है।
अगर यहाँ पे R is defined from A to B लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि जो सेट ए में बिलोंग करने वाला कोई एलिमेंट ए है और जो सेट बी में बिलोंग करने वाला कोई एलिमेंट बी है, दोनों एलिमेंट्स ए जो होगा वो रिलेटेड होगा बी से, है ना, और उन दोनों के बीच में कोई एक पर्टिकुलर रिलेशन रहेगा, है ना। ये बेसिकली क्या हुआ, एक रिलेशन वर्ड का मीनिंग हुआ, है ना। रिलेशन होता क्या है ये आपको चीज़ यहाँ से क्लिक कर गई होगी, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो रिलेशन है वो एक लीनियर ऑपरेशन बेसिकली है which establishes relationship between the elements of two sets according to some definite rule of relationship, है ना। क्या बात हुई, इस क्या मतलब हुआ इस बात का? इस, इस बात का मतलब ये हुआ कि बेसिकली पहले सेट के एलिमेंट और दूसरे सेट के एलिमेंट दोनों एक दूसरे से रिलेटेड रहेंगे किसी एक रिलेशनशिप के थ्रू। अब आप बोलोगे सर ये रिलेशनशिप बेसिकली मतलब क्या ही रिलेशनशिप है ना, ये बेसिकली क्या ही मतलब आ, क्या ही रिलेशनशिप वाली बात है ना। तो मैंने कहा रुको यार एक बार, है ना, ठीक है, give me one minute time, hmm hmm wait for a second guys, wait for a second. हम्म तो देखिए, है ना, स्लाइड ऐड करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात है कि अगर मान लो किसी एक सिचुएशन में मैं आपको बोलता हूँ यार कि आ, एक रिलेशन डिफाइन करते हैं ना कि x रिलेटेड है y से, है ना, x रिलेटेड है y से, ना, सच दैट, ठीक है ना, x comma y belongs to natural numbers हैं, ठीक है, और x square plus y square that is equal to twenty five है ना। तो बेटा आप सोचोगे यार कि ये क्या रिलेशन हुआ ना, ये क्या कहना चाह रहे हो, तो बेटा ध्यान से समझना। इसमें बेसिकली अगर मैं एक रिलेशन बनाना चाहूँ जो कि x कॉमा वाई के फॉर्मेट में लिखा हुआ हो, x बिलोंग करे आर में नेचुरल नंबर में से, y बिलोंग करे नेचुरल नंबर में से, और x square plus y square twenty five हो, इसकी अगर रोस्टर फॉर्म आप बनाओगे तो यहाँ से आपको थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगा कि क्या क्या वैल्यूज़ x और y ले सकते हैं। तो आप यहाँ पे सोचेंगे कि सर क्योंकि x square plus y square twenty five हो रहा है, है ना, तो हमें दो नंबर सोचना है जिनके स्क्वायर का सम ट्वेंटी फाइव हो, तो, तो हमें पता है थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, दोनों का सम ट्वेंटी फाइव, है ना। तो x का वैल्यू हम थ्री ले सकते हैं तो y का वैल्यू फोर हो जाएगा, और x का वैल्यू अगर फोर ले लें तो y का वैल्यू थ्री हो जाएगा। तो बेसिकली ये क्या हो गया, एक रिलेशन हो गया। किसमें किसमें रिलेशन हो गया, बेसिकली नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में एक रिलेशन हो गया डिफाइन, ठीक है। अच्छा, तो बेसिकली नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में हम जितने भी है ना, एन क्रॉस एन के जितने भी सबसेट्स बना सकते थे उनमें से कोई एक सबसेट ये जरूर रहा होगा, है ना, जिसमें थ्री रिलेटेड टू फोर और फोर रिलेटेड टू थ्री रहा होगा। एक बच्चा बोलेगा सर कि x का वैल्यू फाइव ले लो, y का वैल्यू जीरो ले लो। अगर y का वैल्यू जीरो लेगा ना बेटा तो y natural number नहीं रहेगा, ठीक है, तो वहाँ से वो है ना आउट हो जाएगा इस चीज़ से, ठीक है। तो पहली चीज़ आपको रिलेशन समझ में आया होगा कि रिलेशन होता क्या है, है ना। अब जब आप ये समझ चुके हो कि रिलेशन क्या है, तो रिलेशन की ही एक स्पेसिफिक फॉर्म जो होती है वो function कहलाती है ना। वो कौन सी फॉर्म है उस पर भी बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आप ये समझिए कि डोमेन और रेंज क्या होता है ना। एक रिलेशन के लिए डोमेन क्या होता है और रेंज क्या होता है ना। तो जैसे मान लो अगर r is equal to कोई एक रिलेशन डिफाइन है, वन रिलेटेड है टू से, टू रिलेटेड है थ्री से, टू रिलेटेड है फोर से, थ्री रिलेटेड है फाइव से, ठीक है ना सब, सेवन रिलेटेड है फोर से, है ना, ये कोई एक रिलेशन है ना। तो अगर किसी सिचुएशन में मैं सोचूं कि आगे आगे वाले जो एलिमेंट हैं हर एक ऑर्डर्ड पेयर में, है ना, उन सब का एक सेट बना दूं, वन ले लें, टू ले लें, फिर से टू लिखने की ज़रूरत नहीं है, फिर थ्री ले लें और सेवन ले लें। तो अगर आगे आगे वाले एलिमेंट्स को लेकर के एक सेट बनाया जाएगा तो उस सेट को बोला जाएगा डोमेन ऑफ रिलेशन आर। क्या बोला जाएगा उस सेट को? Domain of relation R. जो जो इनपुट डाला जाएगा that input is known as domain, ठीक है। और जो पीछे पीछे वाले एलिमेंट्स है ना, थ्री, टू, थ्री, फोर, फाइव और फोर, इन सब का अगर एक रिलेशन बना लिया, एक सेट बना लिया जाए तो this is range of relation R, ठीक है ना। उसका हम सेट अगर बनाएंगे तो टू, थ्री, फोर, फाइव ये वाले एलिमेंट्स रखे जाएंगे। आगे आगे वाले एलिमेंट्स उठा करके एक सेट बना दिया तो वो गया डोमेन, है ना। पीछे पीछे वाले एलिमेंट्स को उठा के एक सेट बना दिया तो वो हो गया रेंज, ठीक है। अब आपको ये समझ में आ गया कि रिलेशन का डोमेन क्या होता है और रेंज क्या होती है। बेसिकली जो इनपुट होता है वो डोमेन होता है, जो आउटपुट होता है वो रेंज होती है, ठीक है। कहानी यहाँ तक अगर क्लियर हो जाए तो बहुत बढ़िया। अब बढ़ते हैं बात function पे बात करते हैं ना। तो एक रिलेशन सेट ए से सेट बी में एक रिलेशन जो होता है उस रिलेशन को हम function कब बोलेंगे, ध्यान से समझिएगा कि a relation R from a set A to set B is called a function. उसको हम function बोलेंगे if each element of set A is associated with some element of B. Set A का हर एक एलिमेंट सेट बी के किसी ना किसी एलिमेंट के साथ एसोसिएटेड होना चाहिए। सेट ए के किसी भी एलिमेंट की या सेट ए के हर एक एलिमेंट की सेट बी में कोई ना कोई इमेज होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, each element of set A has unique image in B, है ना। मतलब क्या है, अगर मान ले बेटा ये सेट ए है, ठीक है ना। इसमें one two three four five six लिखा हुआ है और यहाँ पे एक सेट बी है, है ना, उसमें एलिमेंट्स, उसमें लिखा हुआ है one four nine sixteen twenty five thirty six forty nine sixty four, ये कुछ लिखा हुआ है। तो एक एक function डिफाइन है बेसिकली, है ना। तो वन पुट किया तो रिजल्ट आया वन, टू पुट किया तो आया फोर, थ्री पुट किया तो नाइन, फोर पुट किया तो सिक्सटीन, फाइव पुट किया तो ट्वेंटी फाइव, सिक्स पुट किया तो थर्टी सिक्स। यानी सेट ए का हर एक एलिमेंट सेट बी के किसी न किसी एलिमेंट के साथ एसोसिएटेड है। This is the first thing. Set A के हर एक एलिमेंट की इमेज बननी चाहिए, पहली प्रायोरिटी ये है, ठीक है ना। दूसरी बात क्या है कि सेट ए के हर एक एलिमेंट की एक यूनिक इमेज बननी चाहिए। यूनिक मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे वन की जो इमेज है वो वन भी बन जाए और फोर भी बन जाए, यानी एक जन से एक ही तीर निकलना चाहिए, दो तीर निकल गए तो वो function नहीं रहेगा, ठीक है, वो रिलेशन ही रहेगा, function नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि each element of A is associated with some element of B and each element of A has unique image in B, ठीक है। अगर ये दो चीज़ें फुलफिल करता है कोई एक रिलेशन सेट ए से सेट बी में जो डिफाइंड है, तो उस रिलेशन को हम function भी बोल सकते हैं। हम बोल देंगे कि ये एक function है जो डिफाइंड है सेट ए से सेट बी में। अभी यहाँ पे सेट ए से सेट बी में जो function डिफाइन है, आप लोग कुछ समझ गए होंगे कि सर ये एक function डिफाइन है f of x that is equal to x square, जो कि डिफाइन है कहाँ से कहाँ तक, सेट ए से सेट बी में, है ना। यानी सर आपने x की जगह पे वन डाला तो उसने वन का स्क्वायर करके रिजल्ट वन दे दिया। आपने x की जगह पे टू डाला इनपुट, तो वहाँ पे क्या हुआ, टू का स्क्वायर कर दिया उसने, तो कितना आया रिजल्ट, फोर आया, जो फोर में टू से ये तीर गया फोर में लग गया, ठीक है। सर आपने थ्री पुट किया तो यहाँ पे थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया, मतलब यहाँ से थ्री से तीर निकला और नौ पे चला गया, है ना, एंड सो ऑन, ठीक है। तो this is basically function. Hope so ये चीज़ समझ में आपको आई होगी। अभी क्या है, अगर मैं बोलूँ कि इनपुट जो मैंने डाला है ना उसका एक सेट बनाऊंगा तो वो क्या हो जाएगा, डोमेन ऑफ function हो जाएगा, तो उसमें one two three four five six आ जाएंगे, ठीक है, ठीक है ना साहब। अगर मैं बोलूँ कि आउटपुट जो आया उनका एक सेट बनाओ तो वो रेंज हो जाएगा। आउटपुट क्या क्या आया, one four nine sixteen twenty five thirty six, है ना, one four nine sixteen twenty five thirty six, है ना। और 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 ये जो पीछे वाला सेट होता है ना, अगर आगे वाला पूरा सेट जो है वो डोमेन है तो पीछे वाले पूरे सेट का भी एक नाम होता है, उसको बोलते हैं कोडोमेन। क्या बोलते हैं, कोडोमेन, ठीक है ना। पीछे वाला जो पूरा सेट होता है वो कोडोमेन होता है, ठीक है। तो सेट बी क्या हो जाएगा, कोडोमेन हो जाएगा इस सिचुएशन में। क्या ये बात समझ में आई? ऑफ कोर्स आई होगी, है ना। मतलब मेन बात जो समझने वाली है function में कि एक रिलेशन जो ये दो बातें फुलफिल करे कि Every element of set A is associated with some element of set B, ठीक है ना, ये पहली बात। दूसरी बात, every element of set A has unique image in set B, है ना। हम्म, सेट ए के हर एक एलिमेंट की इमेज बननी चाहिए और सेट ए की हर एक एलिमेंट की एक यूनिक इमेज बननी चाहिए। अगर ऐसा है तो डेफिनेटली वो सेट, वो बेसिकली रिलेशन जो है वो function कहलाएगा, ठीक है। अब अगर आपको ये क्लियर है function क्या होता है, ठीक है, तो बेसिकली कुछ बातें क्लियर हो गई होंगी कि function जो है वो बेसिकली कहीं ना कहीं ए क्रॉस बी यानी ए और बी का जो कार्टेशियन प्रोडक्ट है उसी का सबसेट होता है, ठीक है ना। और for all A belongs to set A, है ना, उस ए के लिए कोई ना कोई एफ ऑफ ए जरूर होगा जो बिलोंग करेगा function में से, ठीक है ना। और अगर ए कॉमा बी बिलोंग कर रहा है function में से और ए कॉमा सी भी बिलोंग कर रहा है function में से, है ना, यानी ए ने इमेज बनाई बी किसी function में और ए ने इमेज बनाई सी, है ना, तो कहने का मतलब है एक ही एलिमेंट से दो तीर निकल गए, एक बी पे चला गया एक सी पे चला गया, तो फिर ये तो function होना ही नहीं चाहिए। तो ये भी function हो सकता है किस कंडीशन में, जब बी और सी दो अलग अलग चीज़ नहीं एक ही चीज़ हो, है ना, दो अलग अलग चीज़ ना होकर के एक ही चीज़ हो ना, कि मैं बोलूँ कि यार वन से तीर निकला है ना, वो चला गया वन पे, और वन से तीर निकला वो भी एक और जगह जा रहा है, पता नहीं आगे जाके वापस वन पे ही जा रहा है ना, वो दो नहीं एक ही तीर है ना, ठीक है ना साहब। तो बेसिकली समझने वाली बात यह है कि अगर ए रिलेटेड है बी से और ए रिलेटेड है सी से, है ना, और दोनों function एफ से बिलोंग कर रहे हैं, तो बी और सी को बराबर होना पड़ेगा, तभी वो function कहलाएगा, ठीक है। ठीक है, होप सो ये बात समझ में आई होगी। डोमेन कोडोमेन रेंज में बता चुका हूँ, अगर आगे आगे वाले एलिमेंट्स उठाए उनका सेट बनाया तो डोमेन बनेगा, पीछे पीछे वाले एलिमेंट्स जिन जो बेसिकली किसी ना किसी सेट ए के एलिमेंट्स की इमेज बन रहे हैं उनको उठा के सेट बनाया तो रेंज बनेगा, और पीछे वाला पूरा जो सेट उठाएँगे तो वो बनेगा कोडोमेन। रेंज हमेशा सबसेट होती है किसकी, कोडोमेन की। ये एक एक बात आपको क्लियर होनी चाहिए। बढ़ते हैं आगे। देखो यार अभी क्या है ना, कुछ चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत है, कुछ फंक्शंस हैं उनका डोमेन कैसे निकालते हैं, उनकी रेंज कैसे निकालते हैं, इसके ऊपर बेस्ड हम क्वेश्चंस करेंगे। उससे पहले कुछ जान लेना इंपॉर्टेंट बातें ज़रूरी है। पहली बात देखो यार, एक function है एफ और एक function है जी, है ना। एफ का डोमेन जो है ना, एफ का जो डोमेन है वो है डी वन, ठीक है। जी का जो डोमेन है वो क्या है, वो है डी टू, ठीक है। तो अगर मान लो मैंने दोनों फंक्शंस एफ और जी को जोड़ लिया या घटा दिया या फिर दो फंक्शंस को मल्टीप्लाई कर लिया या फिर दो फंक्शंस का क्वेश्चन निकाल लिया ना, चार सिचुएशन पॉसिबल है, है ना, ठीक है। चारों मैंने लिख दी, या तो एफ प्लस जी निकाल लिया या एफ माइनस जी निकाल लिया, एफ इंटू जी निकाल लिया या फिर एफ अपॉन जी निकाल लिया। तो इन चारों सिचुएशन में दोनों फंक्शंस का जो डोमेन होगा, है ना, उसके ऊपर क्या गुजरेगी, है ना, वो है मेन चीज़, ठीक है ना। तो अगर दो फंक्शंस को जोड़ दिया जाता है तो जो रिजल्टिंग function मिलेगा उस रिजल्टिंग function का डोमेन पहले वाले जो दो इंडिविजुअल फंक्शंस थे उन दोनों के डोमेन के इंटरसेक्शन के बराबर होगा। इंटरसेक्शन मतलब d1 और d2, d1 and d2 का कॉमन पार्ट ले लेंगे ना, कॉमन कॉमन एलिमेंट्स या कॉमन पार्ट, है ना, लेंगे, ठीक है ना साहब। D1 intersection D2 का मतलब दोनों का कॉमन पार्ट यूज करेंगे, ठीक है। अगर दो सेट्स को या दो function को सब्ट्रैक्ट करा दिया तो भी डोमेन जो होगा रिजल्टिंग function का D1 intersection D2 ही होगा। दोनों को मल्टीप्लाई करा दिया तो भी डोमेन D1 intersection D2 होगा। दोनों को डिवाइड कर दिया, है ना, तो सिचुएशन में होगा तो D1 intersection D2 ही। साथ ही साथ हम gx की वो वैल्यूज हटा देंगे, gx में से x की वो वैल्यू हटा देंगे, है ना, दोनों के इंटरसेक्शन में से भी वो वैल्यूज हटा देंगे जिसमें डिनोमिनेटर बिकम्स जीरो। डिनोमिनेटर कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, तो जहाँ जहाँ डिनोमिनेटर जीरो बन रहा होगा वो वैल्यूज हम हटा देते हैं, ठीक है। इसके अलावा जैसे मान लो एक function है एफ ऑफ एक्स, है ना, उसका आपको डोमेन पता है। अगर मैं आपको उसके ऊपर अंडर रूट लगा के बोलूँ कि यार इसका डोमेन क्या होगा, इसका डोमेन क्या होगा, कैसे निकालोगे, है ना, तो भाई ध्यान रखना है, अगर root x root of f x लिखा हुआ है तो ये इंप्लाई करता है कि एफ ऑफ एक्स जो होगा ना वो greater than equal to zero होना चाहिए, क्योंकि अंडर रूट के अंदर नेगेटिव आया तो इमेजिनरी क्वांटिटी बनेगी। function रियल वैल्यूज़ के लिए डिफाइंड है, इमेजिनरी वाली बातें नहीं करते हैं, तो यहाँ पे f x must be greater than equal to zero होगा। अगर किसी सिचुएशन में one upon f of x लिखा हुआ है तो सिचुएशन में क्या होगा, f of x must not be equal to zero होना चाहिए, डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर मान लो किसी सिचुएशन में one upon root of f x लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि ये डिनोमिनेटर में है तो ये डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, पहली बात, और अंडर रूट में लिखा हुआ है तो वो नेगेटिव भी नहीं होना चाहिए। इसका मतलब एफ ऑफ एक्स जो होगा वो जीरो से बड़ा यानी पॉजिटिव होना चाहिए, जीरो नहीं हो सकता, नेगेटिव नहीं हो सकता। ये तीन बातें ये भी ध्यान रखनी है डोमेन और रेंज निकालते समय, ठीक है। खासकर ये डोमेन के लिए काम में आएंगी बातें, ठीक है। अभी बात कर लेते हैं डोमेन वाले क्वेश्चंस पे। जैसे मान लो सिंपल सिंपल बातें करते हैं, find the domain of each of the following real valued function of real variable, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि f of x that is equal to root of x लिखा हुआ है, सर इसका क्या करूं, इसका डोमेन कैसे निकालूं? तो भाई डोमेन मतलब इनपुट, क्या क्या वैल्यू इसमें रखी जा सकती है ना। आप सोचेंगे क्या क्या वैल्यू रखी जा सकती है, चल ये भी नहीं सोच पा रहा कि क्या क्या वैल्यू रखी जा सकती है, तो ये सोच क्या वैल्यू इसमें नहीं रख सकता एक्स की। तो बोलेगा सर एक्स की जगह अगर मैं नेगेटिव रखूंगा ना तो अंडर रूट बुरा मान जाएगा, तो एक्स का वैल्यू नेगेटिव नहीं रख सकते, एक्स का वैल्यू नेगेटिव नहीं रख सकते, तो यानी क्या रखोगे एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू जीरो रख सकते हैं और पॉजिटिव में कुछ भी रख सकते हैं, है ना।
तो फिर मैं बोलूँगा कि यार ये तो बहुत बढ़िया बात है। दूसरी चीज़ क्या कर सकते हो, है ना, कि अंडर रूट के अंदर जो भी लिखा हुआ होता है उसको हम पटक देंगे greater than equal to zero के आगे। तो यहाँ से पता चलेगा कि ये एक इनइक्वलिटी बनाएगा, x इक्वल टू ज़ीरो यहाँ पे होता है, है ना, और क्योंकि ये ग्रेटर देन वाला है, राइट हैंड साइड से प्लस माइनस प्लस इनइक्वलिटीज़ में सिखाया है, तो राइट हैंड साइड से प्लस माइनस प्लस लगाओगे तो हमें प्लस वाला इंटरवल उठाना है, तो जीरो से लेके इनफाइनाइट तक, है ना। और आपको पता है ग्रेटर देन इक्वल टू था तो जीरो भी इन्वॉल्व होगा, इंक्लूड होगा। तो यहाँ पे x बिलोंग टू आ जाएगा जीरो से लेके इनफाइनाइट तक, ठीक है ना साहब। ये क्या हो जाएगा, बेसिकली डोमेन हो जाएगा किसका, इस function फर्स्ट वाले पार्ट का ना। हाँ, सेकंड की बात करूँ अगर मैं, सेकंड में क्या लिखा हुआ है सोचो, f of x equal to क्या लिखा हुआ है, वन बाई एक्स। आपको अभी भी बताया अगर function में कोई भी चीज़ डिनोमिनेटर में आती है तो that must not be equal to zero, तो एक्स का वैल्यू जीरो नहीं हो सकता, जीरो के अलावा आप कुछ भी ले लो। तो यानी एक्स किसमें से बिलोंग करेगा, एक्स बिलोंग करेगा रियल नंबर्स में से, उसमें से जीरो हटा दो, जीरो नहीं लेना, उसके अलावा कुछ भी लो सब चलेगा, वो डोमेन हो जाएगा। डोमेन मतलब एक्स की वैल्यू, रेंज मतलब function की वैल्यू, ठीक है। अगर मैं बात करूँ थर्ड वाले पार्ट की, थर्ड वाला पार्ट क्या कहता है, थर्ड वाला पार्ट कहता है f of x that is equal to one by x minus two plus one by x plus three. तो अभी देखा जाए तो ये दो फंक्शंस का कम, मतलब बेसिकली क्या है, एडिशन है। एक function है one upon x minus two और एक function है one upon x plus three, है ना। इन दोनों को किसी ने गलती से ऐड कर दिया, है ना। तो जब दोनों को ऐड कर दिया गलती से तो हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे कि पहले वाले का डोमेन क्या है और दूसरे वाले का डोमेन क्या है, और दोनों का इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन मतलब जब जहाँ दो, दोनों राजी हैं वो वाला रिजल्ट हम यूज़ करेंगे, ठीक है। अभी सोचेंगे पहले वाले का डोमेन क्या होगा, तो भाई पहले वाले का डोमेन सोचेंगे तो पता चलेगा रियल नंबर्स में से क्या हटाना पड़ेगा जहाँ पे डिनोमिनेटर जीरो हो जा रहा है। तो भाई x माइनस टू को जीरो के इक्वल करोगे तो x का वैल्यू कितना आ जाएगा, टू, माइनस टू हो जाएगा प्लस टू। लेकिन हमें पता है डिनोमिनेटर तो जीरो नहीं होना चाहिए, तो x minus two can not be equal to zero, यानी x can not be equal to two. तो x का वैल्यू दो नहीं होना चाहिए, इसका मतलब रियल नंबर में से दो हटा देंगे। अब इस चीज़ का इंटरसेक्शन किसके साथ, यहाँ वाले के साथ। यहाँ वाला क्या चाहता है कि भाई x प्लस थ्री क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। तो प्लस थ्री जाएगा उधर तो माइनस थ्री हो जाएगा, तो x is not equal to minus three, है ना। तो इसका मतलब यहाँ पे आएगा real number minus minus three. तो सर जब दोनों का इंटरसेक्शन निकालेंगे, ये कह रहा है रियल नंबर चलेगा लेकिन टू नहीं होना चाहिए, और ये कह रहा है माइनस थ्री नहीं होना चाहिए। तो दोनों की बात मान लेते हैं, दोनों की बात मान के लिखेंगे कि इसका डोमेन जो होगा वो होगा रियल नंबर माइनस टू भी नहीं होना चाहिए और माइनस थ्री भी नहीं होना चाहिए, ठीक है साहब। होप सो ये बात समझ में आई होगी। बहुत शानदार डोमेन निकालने के लिए, ठीक है। अगली बात करते हैं, तो वन बाई एक्स रिपीट हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें बताओ क्या करोगे, इसमें क्या सोचा जाएगा, सोचो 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 फटाफट सोचो क्या किया जा सकता है, है ना, क्या किया जा सकता है। क्या इसको फैक्टराइज कर सकते हैं, x plus three into x minus three, फिर लिख सकते हैं denominator can not be equal to zero, तो एक्स का वैल्यू थ्री भी नहीं होना चाहिए और माइनस थ्री भी नहीं होना चाहिए। उसके अलावा आप कुछ भी रखो सब चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना।
यहाँ पे क्या लिखा, one upon x minus seven, यानी एक्स का वैल्यू क्या नहीं होना चाहिए, सात नहीं होना चाहिए, उसके अलावा सब चलेगा। तो इसका डोमेन क्या हो जाएगा, आर माइनस सेवन, है ना। इसका डोमेन क्या होगा, इसका डोमेन होगा आर माइनस माइनस वन। क्यों? क्योंकि आपने अगर एक्स की जगह माइनस वन रखा तो डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो वो नहीं रखना है। सेम एज ये भी सवाल, इसको भी फैक्टराइज करना है, देखना है दो फैक्टर जो बनेंगे उनमें से कौन कौन सा फैक्टर कब कब जीरो बन रहा है, है ना। वो वैल्यूज हटा देनी है, डोमेन बेसिकली रियल नंबर्स में से बची हुई सारी वैल्यू इंक्लूडेड हो जाएंगी। क्या ये बात क्लियर है? ऑफ कोर्स क्लियर होगी, डेफिनेटली क्लियर होगी। तो डोमेन वाले क्वेश्चन आपको ये सारे होमवर्क में करने हैं, ठीक है। अब बात करते हैं किस पे, रेंज पे, है ना। रेंज कैसे निकालते हैं ना, तो भैया जब हम कोई चीज़ पुट कर रहे हैं तो वो चीज़ पुट करने के बाद में जो रिजल्ट आ रहा है वो रिजल्ट क्या है, रेंज है। रिजल्ट क्या है, रेंज है। तो रिजल्ट रेंज है तो कैसे निकालें, तो रेंज जब निकाल रहे होते हैं तब डोमेन का पूरा पूरा आइडिया होना चाहिए कि डोमेन क्या है, और जब डोमेन का आइडिया होगा तो रेंज बड़े आराम से निकलेगी। जैसे फर्स्ट पार्ट है ना, फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है कि f of x equal to root of x है ना। सर बताओ इसका रेंज कैसे निकालें, तो मैं बोलूँगा भाई सोचो ज़रा, इसमें आप x का वैल्यू नेगेटिव रख सकते हो, बोले बिल्कुल नहीं रख सकते। तो x का वैल्यू सबसे छोटा क्या रखोगे, तो बोलेगा सर x इक्वल टू जीरो रखेंगे, सबसे छोटा वैल्यू, सबसे छोटा वैल्यू क्या रखेंगे, x इक्वल टू जीरो रखेंगे सर। तब एफ ऑफ एक्स क्या आएगा, f of x root of zero आएगा सर, जो कि जीरो हो जाएगा। मैंने कहा बहुत बढ़िया। सबसे बड़ा वैल्यू क्या रखेगा सर, मैं x का सबसे बड़ा वैल्यू इन्फिनिटी रखूँगा, जो कि रख नहीं सकता, है ना, कहने की बात है। अगर इन्फिनिटी रखूंगा तो उसका स्क्वायर रूट भी कितना होगा, इन्फिनिटी होगा। यानी सबसे छोटा रिजल्ट से लेके सबसे बड़ा रिजल्ट, है ना, उसका सेट अगर मैं बनाऊंगा तो वो क्या हो जाएगा, अपना रेंज हो जाएगा, है ना। बट function कॉन्टिन्यूस होना चाहिए उसके लिए, है ना। <laughs> बट ये चीज़ें आगे पढ़ेंगे हम, आगे क्या करेंगे, ये चीज़ें हम पढ़ते हैं जब function का बेसिकली फंक्शनल इक्वेशन का बेसिक पढ़ते हैं, odd function, even function, surjective, bijective, पता नहीं क्या क्या पढ़ते हैं ना। बट अभी हम बेसिक पढ़ रहे हैं। तो बेसिक में क्या है, क्या खास बात है कि अगर f of x equal to root of x given है तो हमें पता है किसी भी क्वांटिटी का अंडर रूट जो होता है उसका जो रिजल्ट आता है हमेशा, वो हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू ज़ीरो रहता है। यानी किसी भी रियल नंबर का, पॉजिटिव रियल नंबर का आप स्क्वायर रूट निकालो या नॉन नेगेटिव रियल नंबर का आप स्क्वायर रूट निकालो, अगर जीरो होगा तो स्क्वायर रूट जीरो आएगा, और अगर कोई भी पॉजिटिव क्वांटिटी होगी तो उसका स्क्वायर रूट जो भी आएगा जीरो से लेकर इन्फिनिटी के बीच में ही कुछ आएगा। तो बेसिकली हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि ये इम्प्लाई करेगा कि रेंज जो होगी वो हो जाएगी ज़ीरो से इनफाइनाइट। होप से बात समझ में आपको आती होगी, ठीक है। हम्म, क्या ये बात क्लियर होगी? ऑफ कोर्स क्लियर होगी। और अगर ये क्लियर होगा तो सर सेकंड वाले में तो कोई भी दिक्कत नहीं है, उसमें तो कोई दर्द ही नहीं है। सेकंड वाला क्या कह रहा है, वो कह रहा है f of x that is equal to है अंडर रूट में, ठीक है ना sir, x square minus four x plus में सिक्स। मैंने कहा बहुत बढ़िया, इसका कैसे रेंज निकाले सर, ये तो थोड़ा अजीब सा सवाल हो गया। तो मैं बोलूँगा भाई देख बहुत ध्यान से सुन, जब भी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन गिवन हो तो पहली कोशिश जो होती है ना वो रहती है कि क्या ये फैक्टराइज हो सकता है क्या ना, फैक्टराइज तो नहीं हो सकता। फिर दूसरी कोशिश ये रहती है कि यार एक काम करो, अगर इसमें जो भी बड़े से बड़ा परफेक्ट स्क्वायर अलग हो सकता है उसको अलग कर दो, है ना। तो बड़े से बड़ा परफेक्ट स्क्वायर सोचा कि ये x square minus four x plus four और लास्ट में प्लस टू को अलग से लिख दिया, तो ये तीन जने मिलके ना सर ये एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर बना लेंगे, ठीक है ना, और प्लस में टू। फिर हमें पता है सर किसी भी क्वांटिटी का स्क्वायर जो होता है ना वो रिजल्ट हमेशा कैसा देगा, या तो पॉजिटिव या ज़ीरो, नेगेटिव रिजल्ट कभी नहीं देगा। तो x minus two का जो होल स्क्वायर है ना सर वो हमेशा greater than equal to zero है। मैंने कहा बहुत बढ़िया। तो फिर दोनों साइड्स में सर मैंने क्या किया, प्लस टू ऐड कर दिया, इधर भी टू ऐड कर दिया तो इधर भी टू ऐड हो गया, है ना। तो यहाँ से क्या समझ में आया तेरे को सर, यहाँ से ये समझ में आया कि ये चीज़ जो है ना वो greater than equal to two है। तो मैंने कहा दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लें, दोनों साइड्स पॉजिटिव है ना, दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लें। तो उसने कहा सर ऐसे कर तो नहीं सकते। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, नहीं कर सकते तो ये बता कि क्या तेरे को ये पता है कि ये क्वांटिटी अगर दो या उससे बड़ी है, है ना, तो सबसे बड़ी वैल्यू ये क्या ले सकती है। तो उसने बोला सर इनफाइनाइट। हाँ, मैंने कहा ये बात ये बात बिल्कुल सही है। अब सोच अगर इस क्वांटिटी की वैल्यू, इस क्वांटिटी की सबसे मिनिमम वैल्यू टू है, तो वो जब वैल्यू टू यहाँ पे डालेगा तो सबसे minimum value f of x की कितनी आएगी, तो उसने बोला सर रूट टू आएगी। और मैंने कहा जब इस क्वांटिटी की मैक्सिमम वैल्यू इन्फिनिटी डालेगा तो इन्फिनिटी का स्क्वायर रूट कितना आएगा सर, वो तो इन्फिनिटी आएगा। इन्फिनिटी पे छोटा ब्रैकेट, रूट टू पे बड़ा ब्रैकेट, क्योंकि वो रियलिटी में एग्जिस्ट होता हुआ दिख रहा है। तो ये क्या हो जाएगी, इसकी बेसिकली रेंज हो जाएगी। क्या ये बात समझ में आई? ऑफकोर्स I होगी। थर्ड पार्ट पे बात कर लेता हूँ, ठीक है ना। थर्ड पार्ट क्या कहता है, थर्ड पार्ट कहता है कि function दे रखा है f of x that is equal to cos square x minus sine square x. Sir इसका रेंज निकालना है, कैसे निकालेंगे? तो भाई ये एक्चुअली में एक फॉर्मूला है ना, cos square x minus sine square x, इसको अपन कॉस टू एक्स लिख सकते हैं। Cos square theta minus sine square theta, ये कॉस टू थीटा का फॉर्मूला होता है। तो सर ये कॉस टू एक्स आगे आप क्या करें, तो क्या आपने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़े हैं? नहीं पढ़े तो अभी मैं पढ़ा दूंगा, है ना। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, कॉस की रेंज क्या होती है, कॉस की रेंज होती है माइनस वन से वन तक। तो इस function की रेंज आ जाएगी माइनस वन से वन तक, है ना। किसी भी एंगल के लिए इसका वैल्यू सबसे कम जो हो सकता है वो माइनस वन और सबसे ज़्यादा जो होता है प्लस वन, उनके बीच में कॉन्टीन्यूस function है, तो रेंज जो होगी माइनस वन से प्लस वन तक होगी। इसका क्या करें सर, इसको भी फैक्टराइज करके कर सकते हो आप, होमवर्क लिख दिया है मैंने इसके ऊपर, ट्राई कर सकते हैं आप लोग इसको भी, है ना। बात करते हैं टाइप्स ऑफ function. तो सबसे पहला होता है ट्रिग्नोमेट्रिक function, जिसको आप f of x equal to sine x बोलते हो। उसका डोमेन होता है x belongs to real number, कुछ भी रख दो एंगल के नाम पे, कोई भी रियल नंबर डाल दो, वो उसके लिए कोई ना कोई रिजल्ट आपको दे देगा, है ना। रेंज होगी माइनस वन से वन तक, ग्राफ कुछ ऐसा जाता है इसका ना, ठीक है साहब।
अगर मैं बात करूँ कॉस एक्स के लिए तो कॉस एक्स के लिए भी डोमेन होता है x belongs to real numbers, range होती है माइनस वन से वन तक, ठीक है। अगर मैं बात करूँ ग्राफ की तो ग्राफ कुछ ऐसा, ठीक है, साइन एक्स जैसा ही होता है, बस थोड़ा सा पाई बाई टू आगे चल रहा होता है, है ना। हम्म, y इक्वल टू अगर टेन एक्स या f of x equal to tan x की बात करूंगा तो उसका डोमेन क्या होगा, डोमेन रियल नंबर्स में से कुछ माइनस किया हुआ है, ये चीज़ है ना। ये माइनस क्यों किया हुआ है, बहुत ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से। टेन एक्स का वैल्यू इन्फिनिटी कब होता है, टेन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू इन्फिनिटी होता है, ये आपको पता है ना। बट आपको ये भी पता है कि function रियल वैल्यूज़ के लिए डिफाइंड है, इन्फिनिटी आप रख नहीं सकते। बोल सकते हो कि हाँ इन्फिनिटी रखूंगा तो ये होगा, बट रखते नहीं हो, है ना। तो आपको ये पता होना चाहिए कि x की क्या वैल्यू मैं ना रखूं ताकि इन्फिनिटी ना आए। तो बोला सर पाई बाई टू, और पाई बाई टू कौन सा वाला, ऑड पाई बाई टू, है ना, कौन सा वाला, ऑड पाई बाई टू नहीं रखना है। तो ऑड को कैसे लिखते हैं अपन, टू एन प्लस वन को हम ऑड बोलते हैं, याद है क्या, इसी को ऑड बोलते हैं ना, हाँ। तो ये ऑड पाई बाई टू मैंने रियल नंबर्स में से हटा दिया कि ये मत रखो, उसके अलावा सब के लिए ये डिफाइंड है, है ना। तो this is basically domain and range क्या होगी, पूरा रियल नंबर्स, क्योंकि ग्राफ निकल के आता है माइनस पाई बाई टू से माइनस इन्फिनिटी से और जाता है पाई बाई टू पे प्लस इन्फिनिटी की तरफ। वो अलग बात है, पहुंचा नहीं पहुंचा वो हमने देखा नहीं कभी, है ना। बात करते हैं f of x equal to cot x की, तो इसमें क्या खास बात है, इसमें बेसिकली है ना एन पाई पे, एन पाई पे बेसिकली क्या होता है, जब भी zero pi, one pi, two pi, three pi ये वाली वैल्यूज़ होती हैं तो कॉट का वैल्यू इन्फिनिटी हो जाता है, तो हमने वो वाली वैल्यू हटा दी, उसके अलावा रियल नंबर्स पूरा जो है वो डोमेन हो जाएगा इसका, और रेंज जो होगी y belongs to है ना क्या हो जाएगी r, है ना, सारे real numbers. Same as cosec x, same as sec x, है ना, ये दोनों भी आप समझ सकते हैं। इसके बाद की बात करता हूँ तो नेक्स्ट टाइप ऑफ function होता है पॉलिनोमियल function, है ना। क्या होता है, पॉलिनोमियल function. पॉलिनोमियल function मतलब बेसिकली आपने जितने भी पॉलिनोमियल्स पढ़े हैं उन पॉलिनोमियल्स को बेसिकली हम पॉलिनोमियल function भी बोल सकते हैं, ठीक है। क्या खास बात होती है, कुछ ऐसा दिखने में वो फंक्शंस होते हैं, ठीक है ना। सर क्या f of x that is equal to four x plus three, क्या ये भी एक पॉलिनोमियल function है? बिल्कुल हाँ। क्या sir f of x that is equal to x square minus five x plus six, क्या ये भी एक पॉलिनोमियल function है? बिल्कुल, ये भी एक पॉलिनोमियल function है। अच्छा, पॉलिनोमियल फंक्शंस की क्या खास बात होती है कि बेसिकली इनमें हम x की वैल्यू कुछ भी डाल सकते हैं ना, कोई भी वैल्यू डालेंगे हर एक वैल्यू के लिए कुछ ना कुछ वैल्यू दे ही देते हैं। तो बेसिकली पॉलिनोमियल function का डोमेन क्या होता है, रियल नंबर्स, है ना। और रेंज, रेंज हमें खुद को डिसाइड करनी पड़ती है ना, चेक करके निकालनी पड़ती है, ठीक है। हाँ, तो बेसिकली डोमेन हमेशा x belongs to R होता है, ठीक है। अगर मान लो किसी भी पॉलिनोमियल की जो डिग्री है, डिग्री मतलब हाईएस्ट पावर, अगर वो ऑड है तो polynomial is odd degree polynomial बोला जाएगा उसको, और उसकी रेंज हमेशा रियल नंबर्स, पूरा रियल नंबर होगा ना।
ठीक है ना, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक पूरा, ठीक है। हाँ, और अगर एन इवन है तो पॉलिनोमियल इवन डिग्री का हो जाएगा और इसकी रेंज कभी भी आर नहीं होगी, इसकी रेंज रियल नंबर्स नहीं होगी, रियल नंबर्स का कोई पार्ट होगा, यानी कुछ वैल्यूज रियल नंबर्स की ऐसी ज़रूर होंगी जो कभी भी किसी भी रियल नंबर की इमेज नहीं बन रही होंगी, है ना। हाँ ठीक है ना, बहुत खास बात है ये। अगली बात क्या है, रैशनल function. रैशनल function क्या होगा, कोई भी function जैसे रैशनल नंबर होता है पी अपॉन क्यू की फॉर्म में, वैसे ही अगर कोई भी एक function है वो लिखा जा सकता है दो फंक्शंस के फॉर्मेट में, एक function न्यूमरेटर में एक function डिनोमिनेटर में, और दोनों ही ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों ही function क्या है, पॉलिनोमियल function है। तो उस सिचुएशन में उस function को रैशनल function बोला जाएगा, जैसे कि ये लिखा हुआ है, this is a rational function, ठीक है। इसमें क्या खास बात होती है कि दोनों के डोमेन का इंटरसेक्शन तो लेना ही होता है, आपको ये तो पता ही है, इंटरसेक्शन तो लेंगे ही, साथ ही साथ जहां पे डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है, जो कि x इक्वल टू टू और माइनस टू पे हो रहा है, उन वैल्यूज़ को हम हटा देंगे, है ना, उन वैल्यूज़ को हम हटा देंगे तो बेसिकली उनका डोमेन निकल के आएगा। This is rational function. अगर मैं बात करूं लॉगरिथमिक function, तो y या फिर f of x that is equal to log x base a, जो ये function है, this is logarithmic function. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, हमारे नज़रिए से नहीं होता है, हम पढ़ते हैं लॉग, ठीक है, हम पढ़ते हैं, बट ग्राफ वगैरह थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हमारे नज़रिए में अभी तक ऐसा क्वेश्चन देखने को नहीं मिला है, ठीक है। बेसिकली ये जो function है इसमें अगर बेस ज़ीरो से वन के बीच में होता है तो ग्राफ नीचे से निकल के आ रहा होता है और इधर इन्फिनिटी की तरफ जा रहा होता है, है ना, ज़ीरो से वन के बीच में इन्फिनिटी की तरफ। और अगर जो बेस है वो वन से बड़ा है तो ग्राफ नीचे ज़ीरो से वन से बीच में से निकल के आएगा और कहाँ पे जाएगा, प्लस इन्फिनिटी की तरफ जाता हुआ नजर आएगा, ठीक है, वन से आगे की तरफ, ठीक है। This is basically logarithmic function, ठीक है। अभी डोमेन रेंज की खास बात है ना, एक्सपोनेंशियल function ये आपने देखा ही होगा, जैसे मान लीजिए थ्री की पावर एक्स लिखा हुआ है तो this function is exponential function, जिसमें बेस तो डिफाइंड है, है ना, बट पावर जो है ना वो वेरिएबल है, कुछ भी हो सकती है ना। तो उस सिचुएशन में f of x that is equal to a to the power x जो function होता है उसे हम एक्सपोनेंशियल function बोलते हैं। एक्सपोनेंशियल function की क्या खास बात होती है, इसमें ए जो है वो बेस है, एक्स जो है वो एक्सपोनेंट है। अगर बेस ज़ीरो और वन के बीच में होता है तो ग्राफ कुछ ऐसा होगा, ठीक है ना। आप एक्सपोनेंशियल बनाओगे, ई बनाओगे तो ई ऐसा बनेगा ना, तो ऊपर वाला अगर मिटा दोगे तो दिस ग्राफ इज बेसिकली ये वाला ग्राफ है ना, एक्सपोनेंशियल function का ग्राफ। और अगर ई को उल्टा बनाओगे, है ना, ऐसा ऐसा ई बनाओगे तो ऊपर वाले को मिटा दोगे तो ये जो ग्राफ हो गया ये किसका हो गया, इधर वाले पार्ट का, जिसमें जो बेस है वो वन से बड़ा है, तो ठीक है।
ये बात समझ में आ गई होगी, hope so. This is basically exponential function. अलग अलग फंक्शंस होते हैं, हमें इतना ज़्यादा डिटेल में घुसने की ज़रूरत नहीं है, बट आइडिया होना चाहिए। एब्सोल्यूट वैल्यू function ये अपन ने पढ़ लिया था विवेक सर की क्लास में, आप लोगों ने पढ़ा होगा। Y equal to mod x, ऐसा जो function होगा basically this is known as absolute value function. इसका ग्राफ कुछ ऐसा होता है, सर ने बताया था। डोमेन जो है वो रियल नंबर्स है, रेंज जो है वो पॉजिटिव रियल नंबर्स और ज़ीरो, ठीक है ना। नेगेटिव रिजल्ट मॉड का नहीं मिलता, ये आपको पता है, वहीं से ये चीज़ आ रही है, ठीक है। चीज़ें सारी कनेक्ट हो जाती है आगे चल के function में। अगला function है सिग्नम function, ये पहली बार सुना होगा ना। अगर f of x equal to मैं बोल दूँ कि एक function लिखा हुआ है मॉड एक्स अपॉन एक्स, है ना, तो आप बोलोगे मॉड एक्स का रिजल्ट सर एक्स भी होता है और माइनस एक्स भी होता है। अगर मॉड एक्स की जगह प्लस का एक्स लिखोगे तो एक्स एक्स कट के प्लस वन आएगा, और अगर माइनस एक्स लिखोगे तो एक्स एक्स कट जाएगा, माइनस वन रिजल्ट आएगा, है ना। और जब एक्स का वैल्यू जीरो होगा तो ऊपर भी जीरो नीचे भी जीरो, तो जीरो पॉइंट जीरो फॉर्म बनेगी? नहीं नहीं नहीं, जीरो पॉइंट जीरो फॉर्म नहीं बनेगी, है ना। हाँ, वहाँ जीरो पॉइंट जीरो फॉर्म नहीं बनेगी, तब ये function की value x equal to zero पे जीरो होती है। तो इस टाइप का जो function होता है उसको सिग्नम function बोलते हैं। इसका ग्राफ कुछ ऐसा होता है, ठीक है। क्या खास बात है, डोमेन क्या होता है? डोमेन होता है रियल नंबर्स। रेंज क्या होता है? रेंज होता है माइनस वन, जीरो और वन, ठीक है। यानी एक्स का कुछ भी वैल्यू डालो, या तो रिजल्ट जीरो मिलेगा या वन मिलेगा या माइनस वन मिलेगा, ठीक है। This is known as signum function, ठीक है। अगर मैं बात करूं ग्रेटेस्ट इंटीजर function की, ये हमने नंबर थ्योरी में पढ़ा है, है ना, और आ, सेम पहले ऑलरेडी पढ़ चुका है ओलंपियाड बेस कैंप की क्लास में भी आप लोगों ने। F of x equal to box x अगर कुछ लिखा हुआ है तो इसमें जो इसका रिजल्ट होता है box x equal to x कब होता है, if x is an integer, ठीक है ना साहब, एक्स क्या है, एक इंटीजर, ठीक है ना। और बॉक्स एक्स इक्वल टू, है ना, क्या होता है रिजल्ट, है ना, integer less than integer just less than x, just less than x if x is not an integer, ठीक है ना साहब। होप सो ये बात समझ में आई होगी। कुछ ऐसा इसका ग्राफ बनता है। डोमेन क्या होगा, डोमेन सारे रियल नंबर्स, आप कुछ भी रख सकते हो रियल नंबर्स में। रेंज क्या होगी, रेंज सिर्फ इंटीजर्स होंगे, ठीक है। This is basically domain range वाली बात फॉर फंक्शंस। अगर मैं बात करूं लास्ट पार्ट, this is fractional part function, तो इसमें क्या खास बात होती है, f of x equal to curly bracket में अगर एक्स लिखा हुआ है तो ये रिप्रेजेंट करता है फ्रैक्शनल पार्ट function को। इसमें क्या खास बात होती है, डोमेन इसमें भी रियल नंबर्स होगा पूरा, और, और रेंज क्या होगी, रेंज जीरो से वन तक होगी, वन पे छोटा ब्रैकेट आएगा, है ना। यानी फ्रैक्शनल पार्ट जो होता है वो आपको पता है, या तो फ्रैक्शनल पार्ट जीरो होगा या फिर जीरो और वन के बीच में होगा, fractional part which is less than one, ठीक है। हाँ, ऐसा कुछ इसका ग्राफ बनता है। डोमेन रेंज के लिए इनके डोमेन और रेंज फंक्शंस के याद रखने होते हैं। मुद्दे की बात करते हैं, इतनी कहानी पढ़ने के बाद में मुद्दे की बात आ गई है ना। मुद्दे की बात क्या है? मुद्दे की बात है फंक्शनल इक्वेशन क्या होता है। तो बेसिकली फंक्शनल इक्वेशन जो है बेसिकली वो एक इक्वेशन है, है ना। क्या है बेसिकली, क्या है वो एक इक्वेशन है जिसमें जो अननोन्स जिनको हमें सॉल्व करना होता है, किसी भी इक्वेशन में हम किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो क्या निकालते हैं, अननोन क्वांटिटीज़ की वैल्यू निकालते हैं। तो फंक्शनल इक्वेशन भी एक इक्वेशन ही है, उसमें जो अननोन है वो अननोन ही क्या है, बेसिकली फंक्शंस हैं। हाँ, जैसे किसी एक इक्वेशन में अगर मान लीजिए x इन्वॉल्व है तो x अननोन है, x की वैल्यू हमें निकालनी है। वैसे ही अगर कोई एक ऐसी इक्वेशन हो जिसमें जो हमें निकालना है वो खुद ही फंक्शंस है, तो ऐसी इक्वेशन को फंक्शनल इक्वेशन बोलेंगे। और ऐसी इक्वेशन को हम सॉल्व करते हैं function की वैल्यू निकालने के लिए। एक्चुअल में function क्या है खुद, उसको निकालने के लिए हम फंक्शनल इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। जनरली कैसे दिखते हैं, कुछ ऐसा है ना। यहाँ पे हमें एफ ऑफ एक्स निकालना है इसमें, है ना, इसमें से भी एफ ऑफ एक्स निकाल, जी ऑफ एक्स निकालना है, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, फंक्शनल इक्वेशंस हैं। इनको कैसे सॉल्व करेंगे सर, तो आओ ज़रा दो क्वेश्चन खुद सॉल्व करूंगा और एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दूंगा। और ये बेसिकली बहुत बेसिक लेवल है फंक्शनल इक्वेशन का, यहाँ से शुरुआत होती है फंक्शनल इक्वेशन की, एक आइडिया मिलता है। क्योंकि अब जब बैच में फंक्शनल इक्वेशन पढ़ाया जाएगा तब आपको ये बेसिक पता होना चाहिए कि सेट क्या होता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है, रिलेशन क्या होता है, function क्या होता है, function का डोमेन क्या होता है, रेंज क्या होती है, D one intersection D two क्यों निकालते हैं, है ना। function अगर दो function है एक दूसरे के, मतलब एक function दूसरे के कोशेंट में है तो क्या होगा, अगर root of f of x लिखा हुआ है तो क्या होगा, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। अभी बात करते हैं तो जैसे मान लीजिए फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास में, ठीक है, ये क्वेश्चन है और इसमें हमें एफ ऑफ एक्स चाहिए, बेसिकली इक्वेशन दे रखी है ना, ठीक है, और हमें सॉल्व करके एफ ऑफ एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा सिंपल प्रॉब्लम है, बट यहाँ से स्टार्टिंग होती है फंक्शनल इक्वेशन की, ठीक है। तो अगर मान लो इसको सॉल्व करने चलें तो क्वेश्चन में लिखा हुआ है if two times of f of x plus में f of one minus x that is equal to x square plus x plus one, तो हमें एफ ऑफ एक्स की वैल्यू चाहिए। तो क्या करें सर, तो सबसे पहला काम जो करते हैं ना हम इसमें कि जहाँ जहाँ एक्स लिखा हुआ है उसको हम रिप्लेस कर देते हैं, है ना, replace x by one minus x. जहाँ जहाँ एक्स लिखा हुआ है वहाँ पे वन माइनस एक्स लिख दो, ये जो गिवन था उसको इक्वेशन वन लिख दो, और जहाँ जहाँ एक्स लिखा हुआ है वहाँ पे वन माइनस एक्स लिख दो। तो सर ऐसा करने से क्या होगा, तो बेटा ध्यान से सुन, पहले जो बोला है वो कर। तो उस बच्चे ने तुरंत क्या किया, जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ वहाँ पे वन माइनस एक्स लिख दिया।
तो यहाँ पे भी एक्स था तो वन माइनस, फिर यहाँ पे भी वन माइनस एक्स लिख दिया सर, फिर that is equal to x square, यहाँ यानी यहाँ पे भी वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, फिर यहाँ पे भी वन माइनस एक्स और प्लस में वन। ठीक है सर, आपने जो बोला हमने कर दिया। तो ऐसा करके क्या मिला, ध्यान से समझिए, ये two times f of one minus x आ गया, ठीक है, प्लस में वन माइनस वन ये तो कट जाएगा और माइनस माइनस प्लस का एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पे एफ ऑफ एक्स आ जाएगा, ठीक है, that is equal to one minus x का होल स्क्वायर करेंगे तो आएगा one minus two x plus में एक्स स्क्वायर प्लस में वन माइनस एक्स प्लस में वन, ठीक है। तो सर इसको सिंप्लीफाई कर लें, बिल्कुल कर लो। तो सिंप्लीफाई किया तो यहाँ पे क्या मिला मुझे, यहाँ पे मिला one plus one plus one, तो ये हो जाएगा थ्री और x square minus three x और प्लस में थ्री, ऐसा कुछ आ जाएगा सर। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। यह आया बेसिकली किसका वैल्यू, एफ ऑफ एक्स को आगे लिख लिया मैंने और two times f of one minus x को थोड़ा पीछे लिख लिया, ठीक है। ये हमारे पास सेकेंड इक्वेशन आ गई। अब क्या करें, मुझे ये दिख रहा था कि यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वन माइनस एक्स है, अगर मैं इन दोनों को पलट दूँ, है ना, तो एक नई इक्वेशन आ जाएगी जो कि आ गई, है ना। अब क्या करेंगे, दोनों इक्वेशन में एलिमिनेशन मेथड लगाएंगे। क्या लगाएंगे, एलिमिनेशन मेथड। यानी मुझे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू चाहिए तो मैं चाहूँगा कि ये दोनों जो टर्म है ना, ये कैसे ऐसे एक दूसरे से कट जाए, है ना। तो यहाँ पे इस इक्वेशन में इस टर्म का कोएफिशिएंट जो है वो वन है ना, और यहाँ पे कितना है, यहाँ पे टू है, तो इस वाले कोएफिशिएंट को डबल कर देते हैं, तो यानी इस पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख देते हैं। तो टू से मल्टीप्लाई किया टू एफ एक्स को, तो ये हो जाएगा four times f of x. इस टर्म को टू से मल्टीप्लाई किया तो ये बन जाएगा two times f of one minus x, ठीक है, that is equal to two से इसको सबको मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया टू एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में वन, सॉरी टू, ठीक है। अब क्या होगा सर, अब minus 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 minus, ठीक है, सब माइनस हो गया, ठीक है सर। तो ये दोनों तो कट ही गए सर, बिल्कुल। एफ एक्स में से माइनस किया फोर एफ एक्स, तो कितना बचेगा भाई, क्या बचेगा, माइनस का थ्री एफ ऑफ एक्स बचेगा, बिल्कुल बचेगा। सही कर रहे हैं ना भाई, कहीं कोई मिस्टेक, कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं, बिल्कुल नहीं, है ना, बिल्कुल नहीं। अगली बात, एक्स स्क्वायर में से माइनस किया टू एक्स स्क्वायर, तो क्या बचेगा, माइनस का x square, minus three x minus two x, तो माइनस का क्या हो जाएगा फाइव एक्स, और थ्री माइनस टू तो कितना बचेगा, प्लस का वन, बिल्कुल। तो एफ ऑफ एक्स कितना हो जाएगा सर, माइनस थ्री उधर डिवाइड में जाएगा तो प्लस माइनस थ्री उधर डिवाइड में जाएगा, तो माइनस थ्री से जब सब में डिवाइड करोगे तो ऊपर भी माइनस कॉमन लेके नीचे वाला माइनस काट दिया, तो ये आ गया x square plus five x minus में वन अपॉन में कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। दिस इज बेसिकली, है ना, पहले क्वेश्चन का रिजल्ट। होप सो आपको समझ में आया होगा।
तो ये तरीका है बेसिकली फंक्शनल इक्वेशन में, है ना, इनिशियली इनिशियली बहुत सिंपल सिंपल फंक्शनल इक्वेशन को कैसे सॉल्व किया जाता है। इसके आगे क्या होगा, चीज़ें अपना रूप जो होंगी वो भयंकर वाला रूप ले लेती हैं, है ना। और वो भयंकर वाला जो रूप है वो जब आप बैच में आएंगे तो बैच में समझाया जाएगा कि यार कैसे, है ना, अच्छे लेवल की इन, इनमो लेवल की, RMO लेवल की फंक्शनल इक्वेशन को कैसे सॉल्व किया जाता है, राइट। ऐसा ही एक और क्वेश्चन देखते हैं, है ना, बहुत बेसिक सा, है ना, बहुत बेसिक। क्या कह रहा है क्वेश्चन कि f of x plus three x times f of one by x that is equal to two times x plus one. तो हमें इसका वैल्यू चाहिए, तो कैसे कैलकुलेट करें सर? तो एक काम कर, पहले तो लिख ले क्या कह रहा है ये, ना, बहुत ध्यान से बेटा लिख ले। तो बालक ने लिख लिया, उसने लिखा f of x plus three x times f of one by x that is equal to two times bracket में एक्स प्लस वन। अब क्या करूं सर? अब एक काम कर, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वन बाई एक्स है, कुछ ऐसा कर कि जहाँ एक्स है वहाँ वन बाई एक्स हो जाए और जहाँ वन बाई एक्स है वहाँ पे एक्स हो जाए। तो सर इसके लिए तो रिप्लेस करना पड़ेगा, रिप्लेस कर दो क्या, x by one by x, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे वन बाई एक्स लिख दो, इसको इक्वेशन वन बोल दो, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वन बाई एक्स लिख दो। तो यहाँ पे एक्स की जगह वन बाई एक्स लिखा तो f of one by x बन गया, प्लस थ्री, यहाँ पे एक्स है उसकी जगह वन बाई एक्स बन गया, तो थ्री एक्स की जगह one by x, f of one by x था तो ये हो गया one upon one by x, ठीक है ना साहब, that is equal to two bracket में एक्स की जगह वन बाई एक्स प्लस में वन, ठीक है, ठीक है सर। अब क्या करें आगे, अब एक काम कर लेते हैं, क्या हमने सब जगह एक्स की जगह वन बाई एक्स कर दिया? बिल्कुल कर दिया। अब क्या करेंगे, अब थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, तो f of one by x as it is plus में three by x as it is, f of ये one upon one upon x है तो ये ऊपर आ जाएगा, ये एफ ऑफ एक्स बन जाएगा, that is equal to two, यहाँ पे एलसीएम आ गया ब्रैकेट में एक्स, यहाँ पे वन प्लस एक्स आ गया। फिर एक बच्चे ने कहा कि सर पूरी इक्वेशन में एक्स से मल्टीप्लाई कर दो। मैंने पूछा क्यों कर दो? पर सर मैं कह रहा हूँ ना कर दो, ठीक है कर दिया। तो एक्स का मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे x times f of one by x हो जाएगा, प्लस इसमें जब एक्स का मल्टीप्लाई किया तो एक्स एक्स कट जाएगा, ये three times f of x हो जाएगा, और इसमें भी जब एक्स का मल्टीप्लाई किया तो नीचे वाला एक्स और ऊपर वाला एक्स कट जाएगा, है ना, तो इसमें भी दिखाने की जरूरत नहीं है मल्टीप्लाई एक्स का, है ना, तो ये two times one plus x रह जाएगा। अब क्या करूँ सर, अब जो पीछे लिखा है उसको आगे लिख दे, आगे वाले को पीछे लिख दे, तो three times f of x को आगे लिखा plus x times f of x को पीछे लिखा, f of one by x को पीछे लिखा, that is equal to two bracket में एक्स प्लस वन लिखा। फिर जो ये वाली इक्वेशन थी और इस इक्वेशन थी, इन दोनों में देखा कि मुझे एफ ऑफ एक्स का वैल्यू चाहिए तो मुझे f of one by x को एलिमिनेट करना पड़ेगा, और यहाँ पे उसका कॉफिशिएंट है वन और वहाँ पे उसका कॉफिशिएंट है थ्री, तो क्या करूँ, इसी को थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ, तो इसी में थ्री का मल्टीप्लाई कर दिया ना, तो ये बन गया थ्री थ्री ज़ा नाइन एफ ऑफ एक्स, ठीक है ना साहब, plus three times x f of one by x that is equal to three two ज़ा सिक्स एक्स प्लस वन, ठीक है सर। और ये जो इक्वेशन है इसको उठा के यहाँ पर रख देते हैं, तो एफ ऑफ एक्स प्लस में three x f of one by x that is equal to two times x plus one. अब क्या करूँ सर, अब माइनस करा दे, ठीक है सर, माइनस करवा दिया, साइन चेंज करवा दिया। साइन चेंज करवाने से क्या फ़ायदा हुआ सर, ये दोनों कट गए, बिल्कुल कट गए, ये दोनों कट के अपने घर गए, ठीक है। Nine times f of x में से one times f of x minus करोगे कितना बचेगा, eight times f of x, बिल्कुल सही है। और छः में से छः बार ये चीज़ थी, उसमें से दो बार ये चीज़ माइनस हो गई, तो कितनी बार बचेगी, चार बार तो बचेगी sir, four times x plus one बच जाएगा। तो एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा सर, एफ ऑफ एक्स हो जाएगा four times x plus one upon में एट आ जाएगा। कैंसिल करोगे तो क्या आएगा, x plus one by two आ जाएगा, चार से दो बार कट गया, तो ये एफ ऑफ एक्स का वैल्यू आया है ना। अब क्या करूँ सर, अब मुझे क्या पूछा है क्वेश्चन ने, f of one double zero double nine का वैल्यू पूछा है, तो क्या करूँ, तो एक्स की जगह one double zero double nine रख दे, one double zero double nine रख दे, प्लस में वन अपॉन में टू करेगा, तो ये वन डबल ज़ीरो है ना, नाइन्टी नाइन में वन ऐड करेगा तो हंड्रेड हो जाएगा, one zero one double zero हो जाएगा और अपॉन में टू आ जाएगा। तो डिवाइड करोगे दस में पाँच बार, फिर ज़ीरो, फिर दस में पाँच बार, फिर ज़ीरो, फिफ्टी फिफ्टी आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फिफ्टी फिफ्टी आंसर आ जाएगा। बहुत ही शानदार प्रॉब्लम। इसी टाइप का एक क्वेश्चन होमवर्क में मिल जाए है ना, तो आई थिंक बढ़िया रहेगा। तो होमवर्क में एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए, ये क्वेश्चन आप लोग खुद सोचें कैसे कर सकते हैं, ठीक है ना। बहुत ही शानदार प्रॉब्लम है, है ना, बेसिक फंक्शनल इक्वेशन सीखने के लिए बहुत ही शानदार प्रॉब्लम है। ये था बेसिकली फंक्शनल इक्वेशन का बेसिक। होप सो आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, ठीक है। इसके बाद बेसिकली जब फंक्शनल इक्वेशन बैच में पढ़ाया जाता है तो उससे आगे की एडवांस चीज़ें बताई जाती हैं, ठीक है। This is basic which is required you know before you know starting functional equation, ठीक है। चलिए तो आज के लिए आई थिंक इतना ही, ठीक है, आज के लिए इतना ही। Thanks to all of you, thank you, bye bye, have a nice day, see in the next class guys, bye.